हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? Once again I welcome you all to this platform of physics वाला और आज की इस शानदार धमाकेदार क्लास में क्या हाल चाल है आप सभी लोगों के? I hope सब लोग अच्छे हैं, सब लोग मस्त हैं, स्वस्थ हैं, अच्छे से पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, अच्छे से तुम लोग रह रहे हो, एग्जाम की प्रिपरेशंस कर रहे हो, क्योंकि exam are just standing at your gates and knocking your door. दरवाजे पे तुम्हारे खड़े हैं एग्जाम्स और उनको एंट्री करनी है, तो उसकी तुम्हें प्रिपरेशंस पहले से करके रखनी है कि भाई एग्जाम आएंगे तो हमें फोड़ देना है, मचा देना है। क्या हाल चाल है? I hope आपको मेरी आवाज क्लियर होगी, आपको मेरा वीडियो क्लियर होगा। I think everything is clear to you. एक बार जरा चैट सेक्शन में जो इमोजी हम खेलते हैं, जिन इमोजीज की हम बात करते हैं, जो इमोजी हम हम बोलती है, उन इमोजीज की बरसात करते जरा चैट सेक्शन में to just give me confirmation. Hello everyone, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, अभिनंदन, स्वागत है बेटा आप सभी लोगों का आज के सेशन में। आज बेटा हम फाइनली भारत को आजादी करा दिलवाने वाले हैं और history का आपका ये लास्ट लेक्चर होने वाला है। इसके बाद आपका कोई भी जो आपने सिलेबस दिया हुआ है, जो आपने बताया कि मैम ये चैप्टर्स हमारे आ रहे हैं, मैम उसको टेकअप करने वाली है, ठीक है ना बेटा? ओके, क्या बात है भाई, क्या बात है, अरे गजब, मेरे मेंढक भी हैं यहाँ पर, आग भी लग रही है, थम्स अप भी आ रही है, शेरनियां भी आ गई, बैगन को छोड़कर सब कुछ आ गया, ठीक है ना। चलो आ जाओ। तो देखो आज हम अपना लास्ट चैप्टर टेकअप कर रहे हैं history का, that is the making of the national movement. अब देखो history की बात करो तो history अगर आपने पूरी पूरा साल भर जो history आपने पढ़ी है, this is the last chapter of history जिसमें भारत को फाइनली आजादी मिल फाइनली आजादी बेटा मिलने वाली है, ठीक है ना। इस लेक्चर में आपकी बहुत सारी चीजें होंगी, बहुत सारी डिटेलिंग्स हैं, छोटी छोटी चीजें हैं, बहुत ज्यादा डिटेलिंग है, उनको मैम कवर करेगी, ठीक है ना। चलो बेटा स्टार्ट करते हैं। देखो अब मैं आपको थोड़ा सा पीछे ले जाती हूँ और इस चैप्टर को ब्रीफ करती हूँ। मैं आपको बता दूं, ये आपकी जो कहानी स्टार्ट हुई थी वो कहानी स्टार्ट हुई थी 1600 में, जब ईस्ट इंडिया कंपनी को एक चार्टर मिला था। उन्होंने चार्टर एक इशू कराया था जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी को ये सोल राइट मिल गया था कि वो इंडिया में ईस्ट में आके ट्रेड कर सके। ये ईस्ट इंडिया कंपनी एक मर्चेंडाइज कंपनी होती है, जो कि मर्चेंडाइज कंपनी का मतलब क्या होता है, एक ऐसी कंपनी, एक ऐसा ऐसी कंपनी जो सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट को, प्रॉफिट ही प्रॉफिट चाहती है, नथिंग एल्स, ठीक है ना। अब भाई ये कंट्री, ये ये ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे इंडिया में आई, इंडिया में आई थी, इंडिया में इन्होंने ट्रेड करना शुरू कर दिया। लेकिन इंडिया में ट्रेड करते करते इनको ये रियलाइज हुआ कि भाई हम यहाँ पर सिर्फ ट्रेड ही नहीं बल्कि यहाँ पर बैठकर हुकूमत, यानी हम यहाँ पर बैठकर इंडिया को कॉन्कर कर सकते हैं, इंडिया को चला सकते हैं, ठीक है ना। तो भाई ट्रेड के साथ साथ इन्होंने अब टेरिटोरियल एक्सपेंशन शुरू कर दिया, टेरिटोरियल एक्सपेंशन के साथ उन्होंने पॉलिटिकल एक्सपेंशन शुरू कर दिया, सोसाइटी में कुछ चेंजेस आने लगे, सोशल रिलीजियस क्लॉजेस आने लगे, ठीक है ना। धीरे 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 चीजें बदलनी गई, ट्राइबल्स को परेशान किया, फॉरेस्ट लॉज इंट्रोड्यूस कर दिए, ठीक है ना। ये सारी चीजें हो गई थी। किस तरीके से सबसे पहले आपकी कौन सी लड़ाई हुई थी भाई, बैटल ऑफ प्लासी हुई थी 1757।
बैटल ऑफ बक्सर। भाई बैटल ऑफ प्लासी इंपॉर्टेंट क्यों है? वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहली लड़ाई ऐसी थी जो ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंडिया में खेली थी, लड़ी थी और वो और ईस्ट इंडिया कंपनी जीत गई थी। किसके साथ हुई थी जरा मुझे बताओ जरा चैट सेक्शन में, come on tell me chat section में कि ईस्ट इंडिया कंपनी की लड़ाई बैटल ऑफ प्लासी में किसके साथ हुई थी, चलो बताओ, ठीक है ना। उसके बाद बैटल ऑफ बक्सर होती है, उसमें भी वो लोग जीत जाते हैं। ये धीरे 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 फिर उन्होंने कई सारी पॉलिसीज लेकर आए, जैसे कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लेकर आए, ठीक है ना, अवध को मिला लिया, सब्सिडरी अलायंस लेकर आए थे। तो इससे क्या हुआ, इससे हमारे इंडियंस के अंदर बहुत ज्यादा गुस्सा आ गया था। रानी लक्ष्मीबाई के बेटे को अडॉप्ट करने से मना कर दिया, नाना साहब को पेंशन देने से मना कर दिया, मुगल्स की बुरी हालत हो गई थी, नवाब्स की बुरी हालत हो गई थी, रूलर्स की बुरी हालत हो गई थी, पीजेंट्स की बुरी हालत हो गई थी, सिपाही यानी सिपाहियों की बुरी हालत हो गई थी। तो सबके सबका एक कॉमन एनिमी था और वो थे ब्रिटिशर्स, अंग्रेज। अंग्रेज उनके सबके दुश्मन थे। तो ये इस इस रिएक्शन, ये जो उन्होंने अंग्रेजों ने हमें इतना परेशान किया था, इसका रिएक्शन हम इंडिया ने, हम इंडियंस ने कौन सी लड़ाई में दिया था? मैंने क्या पूछा, मैंने पूछा जो अंग्रेजों ने हमें इतना अत्याचार किया हमारे ऊपर, हमको इतना एक्सप्लॉइट किया, हमारा इतना शोषण किया, हमको इतना सप्रेस किया, हमको इतना ऑपरेशन किया, हमारे ऊपर इतना ऑपरेशन किया कि इसके रिएक्शन में इंडियंस ने कौन सी लड़ाई लड़ी थी, मुझे आप चैट सेक्शन में लिखकर बताएंगे, ठीक है ना। तो इस लड़ाई के बाद अंग्रेज अब समझ गए थे कि नहीं, इंडियंस के लिए अब कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि हंड्रेड ईयर्स ऑफ रूलिंग हो चुका था। हंड्रेड ईयर ऑफ रूलिंग कैसे हो गया मैम? देखो बैटल ऑफ प्लासी हुई थी, वो हुई थी, समझ के चलो थोड़ा सा, battle of Plassey, battle of Plassey कब हुई थी? 1757 में हुई थी। इसके ठीक 100 साल बाद, 100 इयर्स बाद एक और बैटल हुई थी और उसको हम बोलते हैं it is the first war of independence, first war of indi independence. और कब हुई थी ये? ये थी आपकी 1857। तो आप कह सकते हो ना 100 इयर्स का डिफरेंस है। तो ये वो पहली लड़ाई थी, ये फर्स्ट लड़ाई थी किसकी? ब्रिटिशर्स की, जिसमें वो जीत गए थे। उसके बाद इन्होंने 100 साल में हमारे ऊपर इतना अत्याचार किया, हमको इतना परेशान किया था कि इंडियंस ने इसका बखूबी से सामना करते हुए 1857 में अंग्रेजों को हिला दिया था। ये इतनी बड़ी रिवोल्ट हो गई थी, इतना बड़े स्केल पर जाकर ये रिवोल्ट हुई थी कि अंग्रेज अब समझ गई थे कि अगर हमने अब इंडियंस के लिए अगर कुछ नहीं किया तो ये हमको कुछ कहीं क्या नहीं छोड़ेंगे, हमको अपना मुंह छुपा के भागना पड़ेगा, ठीक है ना। तो उससे कुछ चीजें आई थी, जैसे कि एक मैं आपको बता दूं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आ गया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट एक आया हुआ था, पता नहीं मुझे याद नहीं है कि आपकी ncert में आपके लेवल पर ये चीजें दी गई है कि नहीं दी गई है, बट मेरे को याद है कि ये एक ही चेंज हुआ था, ठीक है ना। कई सारे चेंजेस हुए थे। अभी तक हमारे कंट्री में गवर्नर जनरल आ रहे थे, यस और नो, गवर्नर जनरल आ रहे थे, लेकिन अब इसे चेंज करके क्या आने लगेंगे, अब वाइसराय आने लगे थे। वाइसराय कौन था? He was the personal representative of the crown. जो जो भी पावर ईस्ट इंडिया कंपनी के पास थी वो सब कुछ क्राउन के पास ट्रांसफर हो गई थी, है ना। तो इस फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के बाद बहुत सारे चेंजेस स्टार्ट हो गए थे। अब देखो ये जो कहानी है आपकी अठारह सत्तावन की, ये कहानी आगे बढ़ती है और कई सारे चेंजेस अब हमारे उन्होंने सोसाइटी में करना शुरू कर दिया था। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? इसी को बेटा अब हम आगे बात कर रहे हैं। ये देखो आप कैसे बैटल ऑफ प्लासी हुई थी, कैसे यहाँ फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हुआ था, बैटल ऑफ बक्सर हुई थी। देखो Indian states revolting in 1857, indigo plantation को लेकर हम लोग को परेशान कर रखा था, ट्राइबल्स को परेशान कर रखा था, उनको सेटल करना चाह रहे थे, कुछ चेंजेस उन्होंने हमारे सोसाइटी में करे थे, लैंग्वेज चेंज करना चाह रहे थे, इंग्लिश मीडियम को करना चाह रहे थे, ये सुनो। तो इन्हीं सब चीजों से क्या था, हम इंडियंस के अंदर बेटा गुस्सा आ गया था। हम लोग क्या हो गए थे बेटा, हम लोग क्रोधित हो गए थे। क्या हो गए थे बेटा, हम लोग बहुत ज्यादा क्रोधित हो गए थे, हमारे अंदर गुस्सा बहुत ज्यादा भर चुका था, ठीक है ना, हमारे अंदर बहुत ज्यादा गुस्सा आ चुका था जिससे हम बहुत क्रोधित हो गए थे। और अब हम लोगों ने कसम खा ली थी कि जब तक हम इन अंग्रेजों को यहाँ से भगा नहीं देंगे तब तक हम अब चैन से नहीं बैठेंगे। तो ये जो आपकी कहानी है, ये कहानी तुम्हारी स्टार्ट होगी कुछ 1870 से लेकर ये तुम्हारी जाएगी 1947 तक। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? इसके बीच में आप क्या-क्या पढ़ोगे, किस तरीके से लोगों के अंदर नेशनलिज्म की फीलिंग डेवलप हुई, किस तरीके से आईएनसी यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस, जिसको आज आप बोलते हो कांग्रेस, कांग्रेस पार्टी, राहुल गांधी की पार्टी, प्रियंका गांधी की पार्टी, कैसे कांग्रेस बनी, कांग्रेस बनने के बाद ऐसी क्या चीजें हुई, गांधी जी की एंट्री होगी इस चैप्टर में, गांधी जी के आने के बाद इंडिया में एक तरीके से आजादी की लहर चल गई थी, लोगों को अब चाहिए था कि हमें आजाद होना है। बहुत सारी चीजें हुई थी, non cooperation movement, civil disobedience movement, salt law, Simon commission, round, second round table conferences, उसके बाद कहीं जाकर दो तीन प्लान भी आए थे, अगस्त ऑफर आया था, ये सब तुम्हारे सिलेबस में नहीं मैं बता रही हूँ। अगस्त ऑफर आया था, अगस्त ऑफर के बाद कैबिनेट मिशन प्लान आया था, उसके बाद माउंट बैटन प्लान आया था। इसी की जगह जो चीजें इंडिया में चल रही थी ये सब वहीं ब्रिटेन, अमेरिका, जापान, रूस, ये सब सेकंड वर्ल्ड वॉर लड़ाई लड़ रहे थे। इसी बीच आपको फर्स्ट वर्ल्ड वॉर भी दिखेगा। तो देखो आपके जो बुक में दी गई चीजें वो बहुत बेसिक बेसिक ऊपर ऊपर से दी गई है, मैं भी आपको वही पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है ना, क्योंकि जब आप आगे जाओगे क्लास नाइन्थ और टेंथ में जाओगे तो इन्हीं चीजों को आप बहुत डिटेल में डिस्कस करने वाले हो, ठीक है ना। और फिर फाइनली यहाँ पर क्विट इंडिया मूवमेंट आएगी 1940, 1942, उसके बाद फाइनली 1947 में इंडिया आजाद हो जाएगा। इसी में आप डिमांड ऑफ पाकिस्तान भी पढ़ेंगे। I hope now I have made very much clear बेटा। मैंने 10 मिनट सिर्फ इसलिए लिए तुमको समझाने के लिए कि ये लड़ाई कहां से स्टार्ट हुई थी और ये एंड कहां पर आएगा। एक बार मुझे बता दो, एक बार मुझे बता दो, यस, एक बार मुझे बता दो तुम्हें इतनी कहानी समझ में आई कि नहीं आई। ये थोड़ा सा मैंने डिस्क्रिप्शन दिया है आपको यहां पर, इज इट क्लियर? बताओ मुझे। यस मैम क्लियर है, यस हैशटैग सीसी आ गया है। डिटेल में पढ़ा दो, ठीक है भाई शिवम, डिटेल में पढ़ा देंगे अपन। ओके चलो आ जाओ। एक बच्चा कह रहा है मैम अपना नंबर दे दो, नंबर लिखोगे मेरा? नंबर, नंबर ले लो, लेकिन तुम किसी और को मत देना।
ये लो, ठीक है, चलो लिख लिया सबने तो बता दूं मैं, ऐसे नंबर नहीं दे सकते ना। ओके यप मैम, ठीक है भाई, चलो आ जाओ, चलो आगे बढ़ते हैं। चलो देखो बेटा, सबसे पहले अपन बात करने वाले हैं, देखो making of the national movement, ये चैप्टर का नाम है तुम्हारे, और चैप्टर का नाम तुम्हारा कह रहा है making of the national movement from 1870 to 1947। इस पूरे टाइम पीरियड में हंस क्यों रहे हो भाई? हंस, हंसी किस बात पे आ रही है? हंसी तुम्हें किस बात में आ रही है? सच में कॉल कर देंगे तो कर देना ना कॉल भाई, सच में मत करना, पता नहीं किसका नंबर होगा, I don't, मेरा नहीं है, पता नहीं किसका नंबर होगा। चलो आ जाओ, एक कह रहा मैम बिजी बता रहा है, क्या यार, आ जाओ भाई आ जाओ। The making of the national movement 1870 से लेकर 1947 के बीच में, इस, इस बीच में आपको indian national movement देखने को मिलेगी। indian national movement का मतलब क्या हुआ कि किस तरीके से हमारे इंडियंस के अंदर नेशनलिज्म की फीलिंग डेवलप हो गई थी। मैम नेशनलिज्म का मतलब क्या होता है? नेशनलिज्म का मतलब होता है किस तरीके से अब हमें हमारे देश से प्यार हो गया था। दो वर्ड होते हैं, एक होता है इंपीरियलिज्म, एक होता है नेशनलिज्म। इंपीरियलिज्म का मतलब क्या होता है? अपने देश से प्यार करना, अपनी गर्लफ्रेंड से प्यार करना, लेकिन दूसरी गर्लफ्रेंड भी अच्छी लग रही है उसको भी अपने अंदर ले आना, तो ये होता है इंपीरियलिज्म। नेशनलिज्म का मतलब क्या होता है? भैया वन मैन वुमेन है, अपनी गर्लफ्रेंड है, उसी से हमें मोहब्बत है, इसके अलावा हम किसी और को नहीं देखते हैं। वैसे ही देशों का होता है। इंपीरियलिज्म का मतलब होता है ब्रिटेन ने अपने देश से तो प्यार किया किया, लेकिन इंडिया से भी प्यार किया, तो इंडिया को भी अपने अंदर ले आया, ये होता है इंपीरियलिज्म। नेशनलिज्म हमारे अंदर आ रही थी कि भाई हम अपने देश से प्यार कर रहे हैं, हम ब्रिटेन से प्यार नहीं कर रहे, इसको कहते हैं नेशनलिज्म। ठीक है ना बेटा? तो हमारे अंदर नेशनलिज्म की मूवमेंट, नेशनलिज्म की फीलिंग डेवलप हो रही थी, अपने देश की फीलिंग, अपने देश की आजादी, अपने देश से हमें मोहब्बत हो रही थी। इस पूरे इस कहानी में 1870 से लेकर 1947 के बीच में आपको सारे इंसिडेंट्स पढ़ने को मिलेंगे, क्या-क्या हुए थे, क्या-क्या इवेंट्स हुई थी, क्या-क्या पॉलिसीज आई थी, कौन-कौन से एक्ट बने थे और कौन-कौन सी एसोसिएशंस बनी थी। ये सब कुछ हम इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। इंडियंस के अंदर फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म डेवलप हो गई थी। जब नेशनलिज्म की फीलिंग डेवलप हो गई तो इसी डेवलपमेंट, इसी नेशनलिज्म की फीलिंग की ग्रोथ हो गई भाई, और ज्यादा डेवलप हो गई और फाइनली हम इंडियंस को फिर इंडिपेंडेंस मिल गया था। ठीक है ना? चलो बेटा स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखो एमरजेंस ऑफ नेशनलिज्म, नेशनलिज्म की फीलिंग हमारे अंदर डेवलप कैसे हुई? लोगों ने आपस में सवाल पूछा कि भाई ये देश है किसका, इंडिया किसका है, हमारा है या अंग्रेजों का है? What is the country and for whom it is meant? यहाँ इंडिया की बात हो रही है कि इंडिया किसका देश है और किसके लिए देश है। तो भैया इंडिया जो है वो इंडियंस का है ना, यहाँ की मिट्टी हमारी है, यहाँ का पानी हमारा है, यहाँ की जमीन हमारी है, यहाँ की पत्ती हमारी है, यहाँ की हवा हमारी है, यहाँ का पेड़ हमारा है, यहाँ का कीड़े मकोड़े हमारे हैं, यहाँ के लोग हमारे हैं।
है ना। तो question is what is the country and for whom it is meant. तो भाई देश किसके लिए है? उन्होंने बोला India belongs to Indians. Indians का है ये, चाहे वो किसी भी कलर के हो, किसी भी रिलीजन के हो, किसी भी कास्ट के हो, किसी भी लैंग्वेज के हो, किसी भी रिलीजन के हो, जेंडर के हो, किसी भी रीजन के हो, चाहे वो कहीं भी रहते हो, इंडिया उनका है। चाहे वो औरत हो आदमी हो, इंडिया उनका है। चाहे वो मराठी बोल रहे हो, बंगाली बोल रहे हो, पंजाबी बोल रहे हो, गुजराती बोल रहे हो, बुंदेलखंडी बोल रहे हो, उर्दू बोल रहे हो, संस्कृत बोल रहे हो, मलयालम बोल रहे हो, कन्नड़ बोल रहे हो, उड़िया बोल रहे हो, वो उनका देश है। चाहे वो कोई भी कास्ट का हो, अपर कास्ट हो, लोअर कास्ट हो, वैश्य हो, शूद्र हो, ब्राह्मण हो, पंडित हो, कुछ भी हो, क्षत्रिय हो, कुछ भी हो, उनका इंडियन है। रिलीजन हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, बुद्धिज्म हो, जैनिज्म हो, कोई भी हो, इंडिया उनका है। कलर हो, गोरा हो, काला हो, बहुत गोरा बहुत काला, बीच के हो, कोई भी हो, इंडिया इन सभी लोगों का है। यहाँ जितने भी रिसोर्सेज हैं इंडिया में, चाहे वो हवा हो, चाहे वो पानी हो, चाहे वो नदी हो, चाहे वो जमीन हो, मिट्टी हो, कुछ भी हो, इन सब का यूज इंडियंस ही कर सकते हैं। यहाँ के पैसे का भी यूज इंडियंस करेंगे, क्योंकि अंग्रेज क्या कर रहे थे? अंग्रेज हमारे यहाँ से ड्रेन ऑफ वेल्थ कर रहे थे। ड्रेन ऑफ वेल्थ कैसे? हमारे यहाँ काम करते थे, सारा पैसा यहाँ लेते थे, अपना सारा पैसा इंग्लैंड ट्रांसफर कर रहे थे, तो हमारे देश को एकदम से चूस रहे थे, ठीक है ना। तो इसे कहते हैं ड्रेन ऑफ वेल्थ। ये ब्रिटिशर्स की जो भी सैलरी थी वो सब ब्रिटेन जा रही थी। भाई मुगल्स और ब्रिटिशर्स में यही एक बेसिक फर्क था। मुगल्स भी हमारे इंडिया के नहीं है। अकबर, बाबर, हुमायूं जानते हो कि नहीं जानते हो? जानते हो ना। तो बेटा ये जो मुगल्स थे, मुगल्स भी बाहर से आए थे, हमारे इंडिया पर कब्जा किया था, लेकिन जो पैसा उनको इंडिया से मिल रहा था वो इंडिया पे ही खर्च किया। ताजमहल बनवाया, फतेहपुर सीकरी बनवाई, बुलंद दरवाजा बनवाया, रेड फोर्ट बनवाया, जामा मस्जिद बनवाई, बहुत सारी चीजें कंस्ट्रक्शन कराए, मॉन्यूमेंट्स बनाए, वो इंडिया में उन्होंने पैसा खर्च करा। लेकिन ब्रिटिशर्स क्या थे? ब्रिटिशर्स भी बाहर से आए थे, लेकिन उन्होंने जितना भी पैसा था वो सब कुछ ब्रिटेन भेज दिया। ये दो बेसिक फर्क है मुगल्स और ब्रिटिशर्स के बीच में, ठीक है ना। आगे बात करो, the emergence of nationalism led to the formation of associations. अब भाई लोगों के अंदर नेशनलिज्म की फीलिंग आने लगी, लोगों एक एक के अंदर आई, एक से दस के अंदर आई, दस के अंदर बीस, बीस से तीस, तीस से पचास, पचास से अस्सी, अस्सी से सौ, सौ से पांच सौ, पांच सौ से हजार, हजार से दस हजार, ऐसे लोगों के अंदर नेशनलिज्म की फीलिंग डेवलप होने लगी। फिर लोगों को लगा ये सारे दस हजार लोग एक साथ आने लगे, बैठ के बैठने लगे, वही बात कर रहे हैं, वही बात कर रहे हैं, ठीक है ना, वही बात नेशनलिज्म की हो रही है, अंग्रेजों को भगाना है, भगाना है, भगाना है। तो भाई अंग्रेजों से लड़ने के लिए आपको कोई पॉलिटिकल बॉडी तो चाहिए ना। लड़ाई कैसे लड़ोगे, छाती फाड़े कैसे खड़े हो जाओगे, तुम्हें धन सम्मान के निकल जाएगा आगे, फिर तुम गए, है ना। तो आपको एक पॉलिटिकल एसोसिएशन चाहिए। तो इस नेशनलिज्म की फीलिंग की वजह से कई सारी political associations, ma'am political association का मतलब क्या होता है? पॉलिटिकल एसोसिएशन का मतलब हुआ कई सारी पॉलिटिकल बॉडीज, कई सारी पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस, पॉलिटिकल पार्टीज, अब वो तो पार्टी अब कहेंगे, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस बनने लगे थे। जैसे कि मैं आपको बताऊं, जैसे कि बेटा अपन बात करें पूना की, तो पूना में पूना सार्वजनिक सभा बनी गई।
एक और बनी द इंडियन एसोसिएशन, मद्रास में बनी द मद्रास महाजन सभा, बॉम्बे में बनी the Bombay Presidency Association, the Indian National Congress, ठीक है ना। देखो ये क्या है, ये सारी आपकी रीजनल है, कुछ कुछ रीजनल है। रीजनल का मतलब क्या हुआ, जैसे मान लो अगर बंगाल में कोई नेशनलिज्म की फीलिंग डेवलप हो रही है तो वहां के लोगों ने मिलकर एक एसोसिएशन बना लिया, मद्रास में हो रही है तो मद्रास में लोगों ने मिलकर बना लिया, ठीक है ना, समझ रहे हो, समझ रहे हो, ठीक है ना। वैसे ही बेटा ये सारी की सारी एसोसिएशंस बनी थी, इनमें से आईएनसी, ये इंडियन नेशनल कांग्रेस, इसी को हम बोलते हैं आज के टाइम पर आईएनसी बोलते हैं, ये राहुल गांधी की पार्टी है, ठीक है ना। यही आईएनसी है जो ऑल इंडिया लेवल पर आकर लड़ाई लड़ी थी, ठीक है ना। बाकी सब तो देखो रीजनल है, ये मद्रास में है, ये बॉम्बे में है, ये पूना में है, ये बंगाल में थी इंडियन एसोसिएशन, ठीक है ना। लेकिन आईएनसी एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, एक ऐसा इंस्टीट्यूशन, एक ऐसी पॉलिटिकल बॉडी थी जो ऑल ओवर इंडिया काम कर रही थी। इनका मानना यह था कि भाई अब हमारे सॉवरेनिटी का टाइम आ गया है। मैम सॉवरेनिटी का मतलब क्या हुआ, इनका मानना यह था कि भाई अब हमें कोई एक्सटर्नल पावर, एक्सटर्नल पावर हमको रूल नहीं करेगी, हम अपने में आप में इतने सक्षम हैं कि हम अपना देश खुद चला सकते हैं। तो पीपल शुड बी सॉवरेन, ये इनका मानना था, ठीक है ना। ये मैं आपको एक अच्छी बात बता दूं, वो ये है कि जितनी भी ये पॉलिटिकल बॉडीज बनी थी, ये ज्यादातर लोगों ने किसने बनाया था, एजुकेटेड लोगों ने बनाया था, इंग्लिश एजुकेटेड प्रोफेशनल्स ने बना रखा था, जो पढ़े लिखे लोग थे उन लोगों ने ये चीजें बना रखी थी। आगे बात करते हैं reasons for dissatisfaction from the British. अब भाई लोग ब्रिटिशर्स से नाराज क्यों थे? 1870 के बाद भाई देखो 1857 में फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हो गई, यहाँ ब्रिटिशर्स ने कुछ भाई 1757 हुआ, उसके 100 साल बाद 1857 हुआ, ठीक है ना। फिर 1857 के बाद 1947, 90 साल बाद हमको आजादी मिली, करीब करीब 100 साल बाद और, ठीक है ना। तो भाई ये जो एक टाइम पीरियड था बीच में, ऐसा क्या हुआ इसके बाद 1857 के रिवोल्ट के बाद अब क्या हुआ जिससे कि लोग ब्रिटिशर्स से नाखुश थे, क्या क्या रीजन थे from the dissatisfaction of the Britishers. पहला क्या है, आर्म्स एक्ट। अब ये आर्म्स एक्ट क्या है बेटा? आर्म्स एक्ट कहता है कि किसी भी इंडियन के पास ये पावर नहीं है, इस चीज की परमिशन नहीं है कि वो अपने पास कोई भी हथियार रखे। हथियार का मतलब है यहाँ पर गन्स से। भाई 1857 में रिवोल्ट देख लिया था ना, पकड़ पकड़ के हम इंडियंस ने इनको धाए धाए करके बहुत मारा था, इतना मारा था, इतना मारा था, ये देखो एक्ट बनाना पड़ा उनको। क्या बोल रहा है, not allowed to keep arms, guns नहीं रख सकते आप। और ये एक्ट, ये एक्ट सिर्फ और सिर्फ बेटा इंडियंस के लिए था, ओनली फॉर इंडियंस, अंग्रेजों के लिए नहीं था। अंग्रेजों के लिए था कि भाई आप जितने चाहो उतने रखो। आर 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 मूवी देखी है कि नहीं देखी है? किस किस ने देखी है आर आर मूवी?
आर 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 मूवी किसने किसने देखी है? आर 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 किसने देखी है? उसमें क्या देखा था? राम राम जो उसका ब्रिटिशर्स के वहां पर काम कर रहा था, एक टाइम आया था कि फिर इंडियंस के हाथ में, राम के हाथ में हथियार आए थे, उससे पहले उनके हाथ में हथियार नहीं थे। थे क्या? नहीं थे, ठीक है ना। तो किसने इंट्रोड्यूस किया था बेटा? It was introduced by Lord Lytton. Lord Lytton ने इसको इंट्रोड्यूस किया था, 1878 में आर्म्स एक्ट इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है ना। ओके, दूसरा आता है बेटा आपका, फिर आता है 1878 में ही वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आता है। क्या कहता है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट? सबसे पहले समझो वर्नाकुलर क्या होता है। वर्नाकुलर का मतलब होता है जो लोकल लैंग्वेज होती है, ठीक है ना। आप जिस एरिया में रहते हो आपको पता है वर्नाकुलर लैंग्वेजेस बोली जाती है। ये मैंने आपको सिविलाइजिंग द नेटिव में भी पढ़ाया हुआ है, ठीक है ना। तो भाई वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया था और इसको भी लॉर्ड लिटन ने ही इंट्रोड्यूस किया था। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कह रहा था कि भाई किसी भी अखबार छापने वाली एजेंसी के पास ये राइट नहीं है कि वो अंग्रेजी सरकार के खिलाफ कुछ भी छाप सके। मैंने क्या बोला? वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का मतलब ये है कि जो भी वर्नाकुलर लैंग्वेज वाला न्यूज़पेपर है, दैट मीन्स जो लोकल लैंग्वेज वाला न्यूज़पेपर है, उसके मालिक, उसके एडिटर्स के पास ये राइट नहीं है कि वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट कुछ भी छापे, उसको क्रिटिसाइज करे। यदि आप करते हैं तो आपकी न्यूज एजेंसी बंद करवा दी जाएगी। ये कहता है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट। तीसरा आया था बेटा इल्बर्ट बिल। एक्चुअली ये इल्बर्ट बिल बेटा इक्वालिटी के लिए आया था, इक्वालिटी के लिए आया था, ठीक है ना, इक्वालिटी के लिए आया था। इसको किसने इंट्रोड्यूस किया था? सीपी इल्बर्ट ने इंट्रोड्यूस किया था। क्यों करा था? क्योंकि इन्हें हैदराबाद की बिरयानी बहुत अच्छी लग गई थी। कैसे लग गई मैम बिरयानी अच्छी, क्या था भाई ऐसा? इन्होंने ये बोला कि कोर्ट होता है, कोर्ट में अंग्रेजों के भी मुद्दे जाते होंगे, इंडियंस के भी मुद्दे जाते होंगे, ठीक है ना। ओके, हाँ मैम क्लियर है। कोर्ट में अंग्रेज भी जज थे, इंडियंस भी जज थे, लेकिन सीपी इल्बर्ट के आने से पहले ये राइट इंडियन जजेस के पास नहीं था कि वो यूरोपियन का केस ट्रायल कर सकें, ठीक है ना। सीपी इल्बर्ट से पहले इंडियन जजेस के पास इस चीज का राइट नहीं था कि वो यूरोपियंस का ट्रायल कर सके, उनका मुकदमा देख सके, उनके फैस-, उनके मुकदमे पर फैसला सुना सके। लेकिन सीपी इल्बर्ट के आने पर ये एक बिल इंट्रोड्यूस किया गया था जिसमें उन्होंने बोला कि इंडियन जजेस भी यूरोपियंस का ट्रायल कर सकते हैं, इंडियन जजेस भी यूरोपियन के मुकदमों में अपने फैसले दे सकते हैं। तो इससे यूरोपियंस बहुत ज्यादा नाराज हो गए, गुप्पा फुला के बैठ गए। क्यों बैठ गए? क्योंकि उन्होंने बोला कि भाई क्या ये इंडियंस के पास इतनी बुद्धि है जितनी हमारे पास है? कुछ नहीं है, ये लोग बेकार है, इतनी सी बुद्धि हमारे पास इतनी बुद्धि है, ठीक है ना। तो उन्होंने बोला कि ये इंडियन जजेस यूरोपियन जजेस के इक्वल कैसे हो सकते हैं, जबकि सीपी इल्बर्ट ने बोला कि दोनों करेंगे।
इंडियन जजेस भी यूरोपियन का ट्रायल करेंगे, बट इससे यूरोपियंस नाराज हो गए एंड अल्टीमेटली गवर्नमेंट को, ब्रिटिश गवर्नमेंट को ये बिल वापस लेना पड़ा था, ठीक है ना। तो ये तीन रीजंस क्लियर है कि नहीं क्लियर है? This is arms act, vernacular press act. आ जाओ, formation of the Indian National Congress. अब बेटा इन सब चीजों के बीच में 1870 के बाद जब 57 की रिवोल्ट हो गई थी तो उसके बाद मैंने आपको बताया ना, लोगों के अंदर नेशनलिज्म की फीलिंग डेवलप हो गई। जब नेशनलिज्म की फीलिंग डेवलप हो गई तो लोगों ने एसोसिएशन बना लिए। तो हम एक एसोसिएशन के बारे में पढ़ने वाले हैं and that is Indian National Congress, जिसको हम नॉर्मल भाषा में कांग्रेस कांग्रेस कहते हैं, ठीक है ना। चलो आ जाओ, अब ये कांग्रेस बनी कैसे? कांग्रेस ऐसे बनी बेटा कि पूरे इंडिया से 72 डेलीगेट्स, पूरे इंडिया से 72 डेलीगेट्स, डेलीगेट्स का मतलब क्या हुआ? कैंडिडेट, ठीक है ना, मेंबर्स। पूरे इंडिया से 72 लोग आए थे बॉम्बे, ठीक है, बॉम्बे आए थे। उस टाइम पर हमारे यहाँ Lord Dufferin as a governor general थे। आपके यहाँ पर कहीं नहीं दिया हुआ है लेकिन मैं आपको बता रही हूँ, उस वक्त लॉर्ड डफरिन एक गवर्नर जनरल थे हमारे यहाँ। लॉर्ड डफरिन ने इन 72 कैंडिडेट्स, यानी ब्रिटिशर्स का एक गवर्नर जनरल, वो इन 72 कैंडिडेट्स को वेलकम कर रहा था। आइए आइए आइए, अरे आइए आइए आइए, अरे आइए भाई, बैठिए बैठिए बैठिए, प्लीज बैठिए, प्लीज बैठिए, आप ही के लिए सीट है, ठीक है ना। तो उन्होंने उसको वेलकम किया था, ठीक है ना। तो 72 डेलीगेट्स पूरे इंडिया से, ऑल ओवर इंडिया, मेंबर्स बोल दो या कैंडिडेट्स बोल दो, ऑल ओवर इंडिया से कहाँ आए थे? बॉम्बे आए थे। कब आए थे बेटा? 28 दिसंबर 1885, ठीक है। एक्चुअली ये मीटिंग पूना में होनी थी, लेकिन चूंकि पुणे में प्लेग बीमारी फैल गई थी तो इस वजह से इसको शिफ्ट करके बॉम्बे में रखा गया। एंड बॉम्बे में भी एक यूनिवर्सिटी है, गोकुलदास तेजपाल यूनिवर्सिटी, उसमें ये मीटिंग हुई थी, ठीक है। उस मीटिंग में आईएनसी का फॉर्मेशन हुआ था। उस मीटिंग में लॉर्ड डफरिन ने वेलकम किया था, आइए प्लीज आइए, बैठाया था, चाय पानी, टंगड़ी कबाब, French fries, burger, pizza, momos सब आगे रखा था उनके, और ये लोग सब लोग मजे से खा भी रहे थे, ठीक है ना। अब आपके मन में एक सवाल आया होगा, सवाल ये आया था और आना भी चाहिए कि भाई मैम ब्रिटिशर्स ने यानी कि लॉर्ड डफरिन ने आईएनसी की फॉर्मेशन के लिए इनको वेलकम क्यों कर दिया? वेलकम क्यों करा भाई? भाई आईएनसी में कौन लोग हैं? नेशनलिस्ट लोग हैं, नेशनलिस्ट लोग हैं। नेशनलिस्ट का मतलब वो लोग जो आजादी मांग रहे हैं, है ना, जो फ्रीडम की डिमांड कर रहे हैं। तो भैया मैम ब्रिटिशर्स ने इसकी परमिशन इनको कैसे दे दी? और परमिशन दी तो दी, खुद फूल माले लेकर खड़े हुए थे जैसे बाराती आ रहे हैं स्वागत करने के लिए। ऐसा क्यों था भाई? कम ऑन टेल मी, ऐसा क्यों था? आइए बताते हैं, इंपॉर्टेंट लीडर्स बताते हैं ऐसा क्यों था, व्हाई वाज इट। सोचो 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 सोचो, घोड़े दौड़ाओ अपने। Yes, why was it like this? ऐसा क्यों था? ऐसा नहीं पता, नहीं पता, नहीं पता।
हाँ जी, दिल जीतने के लिए। अरे भाई, अरे नहीं यार, देखो मैं आपको बताऊं, अंग्रेजों ने हमारे इंडिया में जो भी काम किया है अपने फायदे के लिए किया है। सोचो आईएनसी के बनने से ब्रिटिशर्स को क्या फायदा होने वाला था, सोचो। मैम सीसी का मतलब क्या है? हैशटैग सीसी का मतलब होता है क्रिस्टल क्लियर। एसोसिएट क्यू सेट यूपी है, बताओ मुझे। रिवोल्ट, वर्ल्ड वॉर, बिजनेस, काय का बिजनेस भाई, कौन सा बिजनेस करना है? मैं आपको बता दी हूँ, किसी को नहीं पता, सोचा भी नहीं होगा तुम लोगों ने, क्योंकि तुम्हारे लेवल में ही नहीं है, टेंथ क्लास में दिया हुआ है, लेकिन जान लो तुम यहाँ पर इजी तरीके से। देखो क्या था, इन्होंने इनको सपोर्ट क्यों किया, क्यों वेलकम किया, इनके बनने से, आईएनसी के बनने से ब्रिटिशर्स को क्या फायदा था। देखो 1857 की रिवोल्ट हुई थी, हाँ मैम हुई थी। किसके बीच में हुई थी? ब्रिटिश के बीच में हुई थी और लोगों के बीच में हुई थी। हुई थी कि नहीं हुई थी? हाँ मैम हुई थी। इसमें क्या हुआ था, लोगों ने ब्रिटिशर्स को बहुत ज्यादा मारा था, बहुत ज्यादा बेटा मारा था, मारा था कि नहीं मारा था? हाँ मैम मारा था। अंग्रेजों ने सोचा कि अगर ये आईएनसी की फॉर्मेशन हो जाती है, अंग्रेजों ने बेटा ये सोचा कि अगर आईएनसी की फॉर्मेशन हो जाती है तो इससे फायदा हमको कैसे होगा कि भैया हम ब्रिटिशर हैं, हम ब्रिटिशर्स हैं, ये आईएनसी है और इधर लोग हैं, ठीक है ना। अगर आईएनसी की फॉर्मेशन हो जाती है तो लोगों का जो भी गुस्सा होगा, लोग अपनी जो भी बात कहना चाहते हैं वो आईएनसी से कहेंगे और फिर आईएनसी हमारे पास आएगी बोलने के लिए। तो एक तरीके से ब्रिटिशर्स को अब डायरेक्ट लोगों से डील नहीं करना पड़ेगा, जो कि इन्हें 1857 की रिवोल्ट में करना पड़ा था। इन्होंने भैया लोगों ने इतना इनको मारा, इतना इनको मारा कि भाई इनके बिल्कुल ये लोग कांप गए थे कि भाई अब क्या होगा, हम तो डर गए भाई, डर गए, डर गए, डर गए, ठीक है ना। तो इसीलिए आईएनसी के फॉर्मेशन को इन्होंने ओके बोला था, अच्छा है तुम आ जाओ ताकि लोग जो भी तुम्हारा गुस्सा होगा आईएनसी को फोड़ेंगे और आईएनसी फिर आएगी ब्रिटिशर्स के पास। बेटा इसको हम बोलते हैं सेफ्टी वॉल थ्योरी, इसको हम बोलते हैं safety valve theory. Ma'am safety valve theory क्या होता है? किस किसने प्रेशर कुकर देखा है? कुकर किस किसने देखा है? कुकर का ढक्कन किस किसने देखा है बताओ। मैम आईएनसी का मतलब क्या होता है? इंडियन नेशनल कांग्रेस। मालिक हाथ जोड़ लिए तुम्हारे, मुझे बताओ किस किसने यहाँ पर प्रेशर कुकर देखा हुआ है, प्रेशर कुकर ढक्कन देख रखा है जिसमें सीटी आती है? नहीं देखा हो तो देख लेना। जो ढक्कन होता है प्रेशर कुकर का, एक तो सीटी होती है भाई, कुकर में जो भी प्रेशर है वो सीटी से निकल जाएगा, एक उसी में बेटा अलग से एक स्क्रू लगा रहता है, उसको बोलते हैं सेफ्टी वॉल्व, ठीक है ना, कि इनकेस मान लो अगर प्रेशर ना निकल पाए तो सेफ्टी वॉल्व से प्रेशर निकल जाएगा। मान लो किसी वजह से सीटी नहीं आ पाई, सीटी आते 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 वो सीटी जम गई, अटक गई वहां पर, नहीं निकल रहा प्रेशर, नहीं निकल रहा प्रेशर कुकर से, तो जो ढक्कन होता है ना, ढक्कन पे एक सेफ्टी वॉल्व होता है। मम्मी से पूछना जाके, उल्टा करके देखना ढक्कन, भाई ढक्कन तुम उल्टा देखोगे तो मैं इस तरफ या कहीं इस तरफ, या तो इधर होगा या तो इधर होगा, तो मैं एक मिलेगा सेफ्टी वॉल्व।
ठीक है ना। तो भाई कभी-कभी जब सीटी नहीं निकल पाती है तो ये सेफ्टी वॉल फूट जाता है और इससे प्रेशर निकल जाता है। तो आईएनसी लोगों के लिए एक तरीके से सेफ्टी वॉल की तरह काम कर रहे थे कि भाई जो भी प्रेशर आएगा वो आईएनसी को झेलना पड़ेगा, ब्रिटिशर्स को नहीं झेलना पड़ेगा। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ? पप्पू, ओ पप्पू, पप्पू को यार यहाँ पर क्या दिया जा रहा है? पप्पू को ऐसे कर रहे हैं और यहाँ से दिल निकल रहे हैं ऐसे ऐसे, क्या है ये? ठीक है ना, समझ में आया कि नहीं आया? मैम ब्रिटिशर्स इंडिया में क्या करने आए थे? हवन। They had come to chill, party, dance. They like hungry people, poor people. हद है यार, बहुत ही बढ़िया तुमने सवाल मुझसे कर लिया, मजा आ गया मुझे। अरे यार चलो आगे बढ़े। ओके चलो, तो formation of the Indian National Congress हो गई थी। इंडियन नेशनल कांग्रेस में बहत्तर डेलीगेट्स ऑल ओवर इंडिया आए हुए थे। इस, इस कांग्रेस की फॉर्मेशन किसने करी थी? एक ब्रिटिशर था, एक अंग्रेज था जिसने ये आईएनसी बनाई थी और उनका नाम है A O Hume and he was a Britisher. ये एक अंग्रेज थे, ठीक है ना। इनको किस किस ने सपोर्ट किया था? दादा भाई नारोजी ने, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, वोमेश चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी का मतलब है वोमेश चंद्र बनर्जी, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयब, रोमेश चंद्र दत्त, इन सब का सपोर्ट ए ओ ह्यूम ने किया था, ठीक है ना। ही वॉज एन अंग्रेज। तो एक तरीके से आईएनसी किसने बनाई? अगर आपसे कोई पूछे कि किसने आईएनसी बनाई है तो आप बोलोगे ए ओ ह्यूम ने बनाई है, ठीक है ना। ये आप फोटोज देख सकते हो उनकी, यू कैन सी ये है A O Hume, he is Dada Bhai, sorry he is Surendranath Banerjee, he is Dada Bhai Naoroji, he is Romesh Chandra Dutt, he is Firoz Shah Mehta and he is S Subramaniam Iyer. Clear है कि नहीं क्लियर है? ठीक है ना। चलो आगे बढ़ो। रोल ऑफ आईएनसी। अब आईएनसी का क्या रोल था बेटा? आईएनसी कब बनी है? 1880। आईएनसी कब बनी है? ध्यान रखना, आईएनसी बनी है 1885 में, ठीक है ना। जब बेटा आईएनसी बनी थी, मैं आपको बता दूं यहाँ पर 1885 में बेटा आईएनसी बनी थी और 1885 से लेकर 1885 से लेकर 1905 कितने साल हो गए? करीब करीब 20 साल, ठीक है ना। 20 इयर्स तक आईएनसी मॉडरेट्स के लिए काम, मॉडरेट तरीके से काम कर रही थी। मॉडरेट तरीके का मतलब क्या हुआ? बाबू भैया आजादी दे दो, भैया आजादी दे दो, आजादी दे दो, नहीं दोगे दे दो यार, हम नहीं दे रहे, अरे दे दो यार, बिल्कुल नहीं मिलेगी आजादी, जाओ तुम यहाँ से, अरे दे दो, जाओ, नहीं दे दो, अरे जाओ ना, जाओ यहाँ से, दे दो प्लीज दे दो, एक बार दे दो, ऐसे हो रहा था। मॉडरेट का मतलब ये है कि आप बिना किसी लड़ाई झगड़े के आजादी क्लेम कर रहे थे, आजादी मांग रहे थे, ठीक है ना। लेकिन बेटा 20 साल बाद यानी 1905 में बंगाल का पार्टीशन हो जाता है, बंगाल पार्टीशन, ठीक है ना, बंगाल का पार्टीशन हो गया। अब बंगाल का जब पार्टीशन हुआ था तो इससे कुछ लोग गुस्सा हो गए थे, ठीक है ना। जो ये मॉडरेट्स का तरीका था, भैया बाबू वाला तरीका, ये कांग्रेस में ही कुछ लोगों को अच्छा नहीं लग रहा था। भाई जब कांग्रेस बनी थी तो 1905 तक कोई दिक्कत नहीं आ रही थी, ठीक है भाई, ठीक है ना। 20 साल तक कांग्रेस मॉडरेट तरीके से काम कर रही थी, that mean please, petitions, resolutions, prayers, इन सब तरीके से काम कर रही थी। लेकिन इसी 20 सालों में कुछ कांग्रेस के लोग ऐसे थे जो रेडिकल थे बेटा। रेडिकल का मतलब जो थोड़े बेटा एग्रेसिव थे। एग्रेसिव कैसे मतलब जो थोड़ा सा वायलेंस भी कर सकते थे। तो कांग्रेस में दो तरह के लोग काम कर रहे थे, एक ऐसे थे जो मॉडरेट थे, जो प्लीज कर रहे थे, और एक ऐसे थे जो बेटा आपको फोड़ देंगे कर रहे थे, ठीक है ना। जब, जब बेटा 1905 में बंगाल का पार्टीशन होता है तो ये लोग, ये लोग बेटा बहुत ज्यादा उसको अपोज करते हैं। कौन लोग? रेडिकल। ये मॉडरेट तो भैया अभी भी रिक्वेस्ट कर रहे थे ब्रिटिशर से, मत करो पार्टीशन, मत करो पार्टीशन, बट नहीं मान रहा, कर दिया पार्टीशन। ये लोग बहुत प्रोटेस्ट कर रहे थे, ये भी बोल रहे थे मत करो पार्टीशन, नहीं तो हम तुम्हें फोड़ देंगे, मार देंगे, उनका करके देखो जो करना है, कुछ नहीं कर पाएगा, ठीक है ना। तो ये भी कुछ नहीं कर पाए। आखिर में क्या हुआ था, जब 1905 के बाद बेटा, जब 1907 जब कांग्रेस का सेशन सूरत में हो रहा था, हर साल कांग्रेस मिलती थी तो उसको हम सेशन बोलते हैं, ठीक है ना। तो जब 1907 में जब कांग्रेस सूरत में मिली थी तो इसमें कांग्रेस दो पार्ट्स में डिवाइड हो गई थी। एक बन गया था आपका रेडिकल ग्रुप और एक बन गया था आपका मॉडरेट ग्रुप, ठीक है ना बेटा, ठीक है ना। अब दोनों लोग अलग-अलग काम कर रहे थे, ठीक है ना। कांग्रेस में, कांग्रेस में बेटा इसको बोलते हैं स्प्लिट, स्प्लिट हो गया, स्प्लिट का मतलब फूट हो गई, ठीक है ना। ये फूट हो गई थी, फिर ये फूट 1916 में आकर बन जाती है वापस से, एक, एक हो जाते हैं कांग्रेस लखनऊ पैक्ट में, ठीक है ना। चलो आ जाओ, अब देखो बात कर लो नाइनटीन जीरो रोल ऑफ आईएनसी की बात करें तो रोल ऑफ आईएनसी में आपके दो तरह के लोग थे। एक थे मॉडरेट जो 1885 से लेकर 1907 तक काम कर रहे थे, इनको हम बोलते हैं अर्ली नेशनलिस्ट, और दूसरे थे आपके रेडिकल जिनको हम असर्टिव भी कहते हैं। इन लोगों ने 1907 से लेकर 1916 तक काम किया है, ठीक है ना। ये लोग किस चीज में बिलीव कर रहे थे? Gradual process, legal forms. Gradual process का मतलब धीरे धीरे मिली जाएगी आजादी, एक ना एक दिन मिली जाएगी आजादी, इस चीज में बिलीव कर रहे थे। वेराज रेडिकल कौन थे? ये लोग बोल रहे थे हम तो आजादी लेकर मानेंगे, छीन के मानेंगे, थोड़ा एग्रेसिव थे, ठीक है ना। तो इसमें कौन थे? अर्ली नेशनलिस्ट में कौन आता है बेटा? अर्ली नेशनलिस्ट में आपके ये लोग आते हैं, जो आईएनसी के शुरुआत के दिन थे वो अर्ली नेशनलिस्ट के थे, ठीक है ना। जैसे दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, उमेश जस्ट, उमेश चंद्र बनर्जी, फिरोज शाह मेहता, रोमेश दत्त, एस सुब्रमण्यम अय्यर, दादा भाई Naoroji, A O Hume, they are all the early nationalist, ठीक है ना। वेर एज रेडिकल्स कौन थे? लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक एंड बिपिन चंद्र पाल। लाल बाल पाल की, जय कन्हैया लाल की, ठीक है ना। ये एक इस तरह से आप उसको याद कर सकते हो, ठीक है ना। इन लोगों का मानना क्या था, ये लोग फ्रीडम को क्लेम कर रहे थे, कह रहे थे कि भाई फ्रीडम आप मांग क्यों रहे हो अंग्रेजों से। ये radical group assert, radical group moderate से कह रहा था कि आप ये फ्रीडम मांग क्यों रहे हो, व्हाई आर यू बेगिंग, खड़े ये मिल जाए तो मिल ही जाए, नहीं बेग नहीं करो, ये तो तुम्हारा राइट है, ये तुम क्लेम करो भाई, ये तुम्हारी चीज है, ये राइट है तुम्हारा। इसी में बेटा एक, एक आदमी का आपको यहाँ पर, अ, वो मिलेगा, नारा मिलेगा, और वो नारा किस चीज का है? Swaraj is my birth and I shall have it. ये मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और ये मेरे को मिलना ही चाहिए, अधिकार है हमारा। आप उस चीज को मांग रहे हो, जो चीज मांगी जा रही है वो अधिकार नहीं है, वो, वो तुम्हारा राइट नहीं है। तो कह रहा है Swaraj is my birth right and I shall have it, ठीक है ना, क्लियर है। तो ये लोग मांग रहे थे उस चीज को। ओके, 1905 में बंगाल का पार्टीशन हो जाता है, तो कांग्रेस भी दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है। लॉर्ड कर्जन ने इसका पार्टीशन किया था, लेकिन यही असर्टिव्स और मॉडरेट्स नाइनटीन, 1916 लखनऊ पैक्ट में फिर से रीयूनाइट हो जाते हैं। रीयूनाइट का मतलब जो कांग्रेस फूट गई थी, एक रेडिकल और एक मॉडरेट ग्रुप बन गया था, वो वापस से कांग्रेस एक हो गई थी। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? ठीक है ना, आगे बढ़िए। रोल्स ऑफ आईएनसी, अब उसने क्या-क्या डिमांड रखी, आईएनसी ने क्या-क्या डिमांड रखी। सबसे पहले डिमांड रखी जो लेजिस्लेटिव काउंसिल्स हैं, लेजिस्लेटिव काउंसिल्स का मतलब क्या हुआ, जो वाइसराय की काउंसिल्स थी, ठीक है ना, जो उसमें आप नंबर इंक्रीज करिए इंडियंस का, इंडियंस को ज्यादा पावर दीजिए, हमारा रिप्रेजेंटेशन ज्यादा करिए। क्यों? क्योंकि ये देश हमारा है। दूसरी, इंडियंस को भी गवर्नमेंट जॉब मिलनी चाहिए। तीसरा, इंडियन सिविल सर्विसेज, जैसे आज के टाइम में आईएएस एग्जामिनेशन होता है, उस टाइम पर आईसीएस एग्जामिनेशन होता था। तो आईसीएस एग्जामिनेशन पहले इंग्लैंड में होता था, इंडिया में नहीं होता था। लेकिन आईएनसी ने डिमांड रखी कि भाई इंग्लैंड के साथ साथ अब वो एग्जाम इंडिया में भी होगा। भाई इंग्लैंड में एग्जाम होगा, वहीं के लोग एग्जाम देंगे, वहीं से आईसीएस बनकर लोग इंडिया में आ जाएँगे रूल करने के लिए, तो एक तरीके से अंग्रेज आ जाएँगे, ठीक है ना। तो उन्होंने डिमांड रखी कि भाई इंडिया में भी आप इसको कराइए। देन इंडियनाइजेशन करिए। इंडियनाइजेशन का मतलब क्या हुआ? इंडियनाइजेशन का मतलब क्या हुआ कि भाई इंडिया का पैसा इंडिया में खर्च करो, ब्रिटिश अंग्रेज इंग्लैंड मत ले जाइए। इंडियनाइजेशन करिए, stop den of wealth and separate करिए एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी को सेपरेट करो। आपने पढ़ा था क्रिमिनल अदालत एंड फौजदारी अदालत, वही डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है, है ना, डिस्ट्रिक्ट जज भी वही है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट भी वही है, वही डीएम है, वही जज भी है। तो उन्होंने बोला एग्जीक्यूटिव और एडमिनिस्ट्रेटिव को अलग-अलग करिए, ठीक है ना, और आर्म्स एक्ट और वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को खत्म कर दीजिए। आगे बढ़े, ये थी इनकी एडमिनिस्ट्रेटिव डिमांड्स, एडमिनिस्ट्रेशन के रिलेटेड। अब इकोनॉमिक डिमांड्स, पैसे से रिलेटेड क्या था? लैंड रेवेन्यू कम करो, मिलिट्री एक्सपेंसेस कम करो, इरिगेशन ज्यादा करिए, सॉल्ट टैक्स को खत्म कर दो, लेबर्स जो हमारे बाहर हैं उनके साथ खराब व्यवहार मत करो और फॉरेस्ट लॉस को खत्म कर दो। ये इनकी इकोनॉमिक डिमांड्स थी। आगे बात करो, मॉडरेट का व्यू क्या था? मॉडरेट का मतलब ये दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, इनका क्या व्यू था? थॉट दैट ये सोचते थे कि British had respect for the idea of freedom and justice. भाई मैं आपको बताऊं, इतने भी मॉडरेट थे ना बेटा, ये वेस्ट की एजुकेशन लेकर आए थे, ठीक है ना। ये लोग वेस्ट की एजुकेशन यानी ब्रिटेन, इंग्लैंड, विंग्लैंड, लंदन, बंडन से पढ़ के आए थे। वहां इन लोगों ने देखा कि यार अंग्रेजों ने किस तरीके से जबरदस्त डेवलपमेंट कर रखा है यार अपने देश में, वही अंग्रेज हमारे इंडिया में भी है, तो ये हमारे इंडिया के साथ कभी कुछ गलत नहीं करेंगे, ये हमारे इंडिया का भी डेवलपमेंट करेंगे। लेकिन इनको नहीं पता था कि अंग्रेजों का मेन मोटिव तो कुछ और ही था। तो इनका मानना यह था कि भाई अंग्रेजों के अंदर फ्रीडम और जस्टिस को लेकर इज्जत है। क्यों? क्योंकि फ्रांस की बात करो आप, इंग्लैंड की बात करो आप, रशिया की बात करो, आपको देखने को मिलेगा वहां पर लोगों ने आजादी, right to vote, liberty, fraternity, ये सब चीजों की डिमांड करी है, ठीक है ना। क्लास नाइन्थ में पढ़ोगे इस चीज को, ओके ओके, ठीक है ना। तो इनका मानना यह था कि भाई अंग्रेज जो है ये फ्रीडम और जस्टिस को लेकर इज्जत करते हैं, तो ये हमारे साथ कभी गलत नहीं करेंगे। द ओनली थिंग नेसेसरी जरूर करना क्या है इनके साथ हमें, मॉडरेट्स ने बोला कि भाई अंग्रेजों के साथ हमें क्या करना है, इनको हमें एक्सप्रेस करना है अपनी डिमांड्स और इनको अवेयर कराना है, उनको फील करवाना है कि भाई हम लोग क्या महसूस कर रहे हैं, हमारे साथ अन्याय मत करो, ठीक है ना। लेकिन रेडिकल का व्यू क्या था, असर्टिव जिन्हें हम कह रहे हैं, ये लोग पॉलिटिक्स, ये लोग मॉडरेट्स के और उनके तरीकों से बहुत अगेंस्ट थे। इनका मानना क्या था कि भैया आप इस चीज को मांग रहे हो, भीख मांग रहे हो, भीख मत मांगो, क्लेम करो इस चीज को। तो आपके मॉडरेट्स कौन है? बिपिन चंद्र पाल, बाल गंगाधर तिलक एंड लाला लाजपत राय। बिपिन चंद्र पाल बंगाल के थे, बाल गंगाधर तिलक महाराष्ट्र के थे एंड लाला लाजपत राय पंजाब के थे, ठीक है ना। इन लोगों ने बोला कि भाई अपने कंधों पे विश्वास रखो, दूसरे कंधों पे विश्वास मत रखो, अपने ऊपर भरोसा करो, दूसरे के ऊपर भरोसा मत करो। एग्जाम में क्या होता है, तुम दोस्त के भरोसे जाते हो, उसके गलत नंबर आए तुम्हारे भी गलत नंबर आएंगे। तो वो कह रहे हैं अपनी पढ़ाई खुद करके जाओ, अपने अपने खुद सेल्फ सफिशिएंट बनिए, ठीक है ना। दूसरे पर भरोसा मत करो, खुद पर भरोसा रखो, ठीक है ना। तो ये कौन है? He is, he is Bal Gangadhar Tilak, he is Bal Gangadhar Tilak. Swaraj is my birthright and I shall have it. ये देखो आप देख सकते हो, he is Lala Lajpat Rai, he is Bal Gangadhar Tilak and he is Bipin Chandra Pal. Clear है कि नहीं क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, बंगाल के पार्टीशन की बात करते हैं, जिसकी वजह से कांग्रेस भी अलग हो गई थी। एक्चुअली क्या था बेटा, बंगाल एक बहुत बड़ी प्रेसिडेंसी थी, बहुत बड़ी।
ठीक है ना। अब बंगाल के इस एरिया में, मान लो ये बंगाल है, ठीक है ना, इस बंगाल में नॉन बंगालीज भी रह रहे हैं, हिंदी स्पीकिंग भी रह रहे हैं, उड़िया बोलने वाले लोग रह रहे हैं, बिहारी बोलने वाले लोग रह रहे हैं, आसाम बोलने, आसामी बोलने वाले लोग रह रहे हैं, मुस्लिम्स रह रहे हैं और बंगालीज भी रह रहे हैं। मतलब बंगाली भी रह रहे हैं, नॉन बंगाली भी रह रहे हैं, हिंदूज भी रह रहे हैं, मुस्लिम्स भी रह रहे हैं, उड़िया बोलने वाले लोग, हिंदी बोलने वाले लोग, आसामी बोलने वाले लोग। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग, कई तरह की भाषा वाले लोग रह रहे थे, ठीक है ना। अंग्रेजों ने क्या किया भाई, देखो बंगाल का डिवीजन अगर आप कर रहे थे तो कॉमन सेंस ये कहती है कि अगर आप बंगाल का डिवीजन कर रहे हो तो बंगालीज को एक जगह रहने दो, बाकी सबको हटा दो, बाकी सबके लिए अलग स्टेट बना दो। लेकिन अंग्रेजों ने उठाकर बस ऐसा ही एक बंगाल का डिवीजन कर दिया। क्या बोलकर कि बहुत बड़ी प्रेसिडेंसी है, बहुत बड़ा स्टेट है, बहुत बड़ी एरिया है, इसको गवर्न करना, एडमिनिस्टर करना बहुत मुश्किल पड़ रहा है, तो इसलिए हमने उसको डिवाइड कर दिया। डिवीजन ऑफ बंगाल में क्या बोला, वेरी बिग प्रेसिडेंसी, बहुत बड़ी प्रेसिडेंसी है, इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन, सही से एडमिनिस्ट्रेशन करने के लिए, बेटा he is not Raja Ram Mohan Roy, Raja Ram Mohan Roy की कहानी अलग है, ठीक है ना। तो ये बहुत बड़ी प्रेसिडेंसी है, इस पे अच्छे से एडमिनिस्ट्रेशन करने के लिए हमको इसको डिवीजन करना पड़ेगा। लेकिन एक्चुअली में मेन रीजन क्या था भाई, ये तो लोगों को उन्होंने बताया, लेकिन एक्चुअली में मेन रीजन क्या था मुझे कौन बताएगा, मुझे कौन बताएगा एक्चुअली में मेन रीजन क्या था भाई, क्या रीजन था, कौन बताएगा चैट सेक्शन में, बताओ मुझे। Who will tell me, who will tell me this, who will tell me this, क्या रीजन था? हाँ भाई, मेन रीजन तो ये था कि जो भी नेशनलिज्म की फीलिंग लोगों के अंदर आ रही थी, अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने की हिम्मत जो भी आ रही थी वो बंगाल से आ रही थी लोगों के अंदर। तो उन्होंने बोला कि एक काम करते हैं, बंगाल को ही डिवाइड कर देते हैं तो नेशनलिज्म की फीलिंग अपने आप खत्म हो जाएगी। तो रियल रीजन क्या था कि भाई बंगाल जो है it was the nerve centre of the nationalism. Nationalism के लिए ये एक बहुत बड़ा नर्व सेंटर है, जो भी नेशनलिज्म की फीलिंग उभर रही है वो यहीं से उभर रही है, ठीक है ना। इस नेशनलिज्म को खत्म करने के लिए बंगाल का पार्टीशन करना बहुत जरूरी है। तो उन्होंने उठाकर बंगाल को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। एक बना था आपका ईस्ट बंगाल, ये वाला एरिया बन गया था ईस्ट बंगाल, जिसको आज हम क्या कहते हैं मुझे कौन बताएगा कमेंट सेक्शन में, और एक है आपका वेस्ट बंगाल, ठीक है ना, ये है। तो वेस्ट बंगाल तो हमारे इंडिया में है, आज भी है, लेकिन ईस्ट बंगाल को अब हम क्या कहते हैं, पहले ही इसको बेटा सबसे पहले ईस्ट बंगाल बोला गया, फिर इसी को बोला गया ईस्ट पाकिस्तान, इसी को बोला गया ईस्ट पाकिस्तान, और आज के टाइम पर इसको हम बांग्लादेश कहते हैं। यस और नो, बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं? ओ भाई मिजोरम बोलते हैं, मोए मोए, बांग्लादेश बोलते हैं। हाँ, जब इंडिया आजाद हुआ था उस वक्त पाकिस्तान वाला एरिया और ये वाला एरिया, बांग्लादेश का एरिया पाकिस्तान को मिला था, लेकिन 1971 की वॉर के बाद अब इसको बांग्लादेश कहा जाता है। तो now it is a separate country, ठीक है ना। तो बांग्लादेश ये इस तरह से बंगाल का डिवीजन कर दिया गया था। अब डिवीजन हो गया, लॉर्ड कर्जन ने कर दिया, बहुत मना किया मत करो मत करो मत करो, लेकिन पार्टीशन हो गया। पार्टीशन होने के बाद अब उस पार्टीशन का क्या रिएक्शन आया भाई, तो मॉडरेट्स एंड रेडिकल्स उन्होंने अपोज किया, डिमॉन्स्ट्रेशन हुआ, लोगों ने प्रोटेस्ट किया, पब्लिक मीटिंग करी और स्वदेशी मूवमेंट चला दी। स्वदेशी मूवमेंट का मतलब क्या हुआ, अपने देश के लिए मूवमेंट उन्होंने करना शुरू कर दिया। यह आप देख सकते हैं स्वदेशी मूवमेंट है। स्वदेशी मूवमेंट में क्या क्या हुआ, अंग्रेजों को अपोज किया गया, नेशनल एजुकेशन को प्रमोट किया गया, फॉरेन गुड्स को बायकॉट करा गया और अपनी सेल्फ हेल्प की डिमांड रखी गई कि भाई अपनी अपनी अपना अपनी क्या बोलता है उसको, अपनी रक्षा स्वयं करें भाई, अपनी मदद खुद करें, दूसरे के कंधों पर भरोसा ना रखें, अपने कंधों पर भरोसा रखें, ठीक है ना। तो पार्टीशन ऑफ बंगाल से क्या हुआ भाई, इंडियंस ने उसको अपोज किया था, इंडियन ने बोला हमको नहीं चाहिए नहीं चाहिए नहीं चाहिए, लेकिन बेटा मुस्लिम्स ने इसको वेलकम करा, खुली बाहों से स्वागत करा। कैसे? स्वैग से मुस्लिम्स ने इसका स्वागत कर दिया। क्यों स्वागत कर दिया, क्या रीजन था भाई? रीजन ये था कि मुस्लिम्स को लग रहा था कि हम इस देश में हमेशा सेकेंडरी रह जाएंगे, तो हमको अलग से एक स्टेट चाहिए है, ठीक है ना। तो जब ये बंगाल का पार्टीशन हुआ था तो अंग्रेजों ने बोला था कि भाई ईस्ट बंगाल हमने तुम्हारे लिए बनाया है जहां मुस्लिम्स ही मुस्लिम्स होंगे, तो इसलिए उन्होंने उसको वेलकम कर लिया, ठीक है ना। लैंडलॉर्ड्स, कुछ लैंडलॉर्ड्स और नवाब्स ने इनको वेलकम किया था। 1906 में इन लैंडलॉर्ड्स और नवाब्स ने मुस्लिम लीग बनाई थी। मुस्लिम लीग आपको पता है, ठीक है ना। इस मुस्लिम लीग ने डिमांड रखी थी सेपरेट इलेक्टोरेट की और मुस्लिम्स की रिजर्व सीट्स की डिमांड रखी थी, ठीक है ना। क्या चीज डिमांड रखी? सेपरेट इलेक्टोरेट की, भैया हमारे लिए सेपरेट इलेक्टोरेट होगा। इलेक्टोरेट का मतलब क्या है कि भाई मुस्लिम कैंडिडेट भी इलेक्शंस में खड़ा होगा और मुस्लिम्स के लिए कुछ सीटें आप रिजर्व कर दीजिए, ठीक है ना। कांग्रेस फिर क्या होता है नाइनटीन बाई नाइनटीन, अब देखो 1906 के बाद सीधे वो आपको 1916 पढ़ा रहा है, बीच की कहानियां उसने नहीं बताई है, ठीक है ना। जो कांग्रेस में फूट हुई थी वो एक्चुअली दो रीजन से हुई थी। एक तो ये था पार्टीशन ऑफ बंगाल, दोनों के व्यूज अलग अलग थे। उसके बाद सूरत स्प्लिट हुआ था। एक्चुअली रीजन ये था कि हर साल कांग्रेस मिलती थी, हर साल कांग्रेस मिलती थी तो अपना प्रेसिडेंट वो खुद चूज करते थे कि हमारे कांग्रेस का प्रेसिडेंट कौन होगा। उसमें क्या हुआ, उसमें बेटा दो ग्रुप थे कांग्रेस में, तो जो मॉडरेट्स थे वो चाह रहे थे कि भाई तैयब जी बन जाए, वो अपना कैंडिडेट चाह रहे थे। रेडिकल्स अपना कैंडिडेट चाह रहे थे, समझ रहे हो। 1907 के सेशन में जब कांग्रेस का अब प्रेसिडेंटशिप का इलेक्शन होने वाला था कांग्रेस के अंदर ही, तो मॉडरेट्स ने बोला हम अपना कैंडिडेट खड़ा करेंगे, रेडिकल्स ने बोला हम अपना चाहते हैं।
तो ऐसे में भी बढ़त हो गई थी। तो ऐसे में दादा भाई नौरोजी को बनाया गया था और दादा भाई नौरोजी एक ऐसे व्यक्ति थे जो रेडिकल्स, जिनको, जो रेडिकल्स भी इनको इज्जत दे रहे थे और मॉडरेट्स भी इनको इज्जत दे रहे थे, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे क्लास टेंथ में है तो इसलिए अभी आप इतना ही जान लो कि भाई फूट हो गई थी। लेकिन बेटा 1916 में कांग्रेस लखनऊ पैक्ट होता है। इस लखनऊ पैक्ट से दो फायदे थे, मॉडरेट्स और असर्टिव्स, यानी रेडिकल्स और मॉडरेट्स, अर्ली नेशनलिस्ट और ये रेडिकल्स, ये लोग यूनाइट हो गए थे। दूसरा, कांग्रेस और मुस्लिम लीग भी एक साथ आ गई थी काम करने के लिए। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? इसके आगे आप इसमें मत जानो क्योंकि इसमें बहुत डिटेलिंग है, बहुत चीजें छोड़ के आपके ncert ने दिया हुआ है क्योंकि आपके लेवल की चीजें उतनी ही है, ठीक है ना। तो मुस्लिम पैक्ट में दो चीजें, दो सिग्निफिकेंट चीजें कौन सी हुई थी? अगर क्वेश्चन आता है कि भाई मुस्लिम पैक्ट में क्या हुआ था तो आप एक लिखोगे कि भाई कांग्रेस रीयूनाइट हो गई थी, मॉडरेट्स एंड रेडिकल्स एक साथ आकर काम करने लगे थे। दूसरा क्या था? दूसरा था मुस्लिम लीग और कांग्रेस भी एक साथ आकर काम करने को रेडी हो गए थे। चलो अब कुछ क्वेश्चंस लाए भाई, फटाफट से अपन क्वेश्चंस करेंगे। Bengal was divided by the British in the year. Bengal जो है वो कौन से साल में डिवाइड कर दिया गया था? फटाफट से मुझे आप क्वेश्चन बताएंगे, आंसर बताएंगे इसका। 1900, 1910, 1905 या फिर 1920, बताओ। यस, सी बोल रहे हो। Yes, the correct option is option number C. 1905 में ही बंगाल का पार्टीशन किया गया था। मार्क कर लो भाई, रिजल्ट्स देखते हैं क्या आए हैं। Good. So Zeeshan first, Ayu second, Pratibha third, Aditi fourth, Vansh fifth, Dev Verma sixth, Aditya seventh, Arvind ninth, Divyansh sorry Arvind eighth, Divyansh ninth and it's Imran on the tenth position. Next question, the Vernacular Press Act was enacted in. Vernacular Press Act कब आया था मुझे कौन बताएगा? 1840, 1857, 1878 या फिर 1890? Come on tell me. Vernacular Press Act, Vernacular Press Act, Vernacular Press Act, Vernacular Press Act कब आया था? वर्नाकुलर प्रेस एक्ट बेटा 1878, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है, आया था। किसने इंट्रोड्यूस करा था? लॉर्ड लिटन, लॉर्ड लिटन ने इंट्रोड्यूस करा था, ठीक है ना। मार्क कर लो ऑप्शन नंबर सी। रिजल्ट्स देखते हैं। Good. Manoj first, Arya second, mathematics mathematician on the third, Creations fourth, Divyanshu fifth, Krishna sixth, Dilsha seventh, Ujjwal eighth, Priyanshu ninth and Sonu Nehra on the tenth position. Next question पर आ जाओ। Ilbert Bill was introduced in. Ilbert Bill कब इंट्रोड्यूस किया गया है बताइए? 1860 में, 1857 में, सॉरी 1860 में, 1878 में, 1883 या फिर 1890। इल्बर्ट बिल कब इंट्रोड्यूस किया गया है? When was Ilbert Bill introduced?
तू तू है वही जिसने तुझे अपना कहा, तू है मिला। Yes, so Ilbert Bill is introduced in the year 1883. Option number C clear है, करेक्ट है। किसने किया था? सीपी इल्बर्ट ने किया था। क्यों किया था? क्योंकि इन्हें हैदराबाद की बिरयानी अच्छी लग गई थी। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, गुड। अरे दादा 1878 नहीं यार, vernacular press act and arms act आया था इसमें। तो Kartik first, animation second, Sapna third, Beauty fourth, Himank fifth, Sabita sixth, Zeeshan seven, Purushottam eight, Shashank ninth and Vladimir on the tenth position. भाई साहब, भाई कौन कौन पढ़ रहा है मुझसे? Women power. Next, who had given the slogan Swaraj is my birthright and I shall have it? किसने दिया था ये स्लोगन? औरबिंदो घोष, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक या फिर बिपिन चंद्र पाल? किसने दिया था ये नारा? Who had given the slogan Swaraj is my birthright and I shall have it? It was given by, it was given by Bal Gangadhar Tilak. Option number C आपका एकदम करेक्ट है, ठीक है ना? तो मार्क कर लो ऑप्शन नंबर सी, रिजल्ट्स देख लेते हैं। गुड। उसके बाद भी कुछ लोग लाला लाजपत राय को लगाया हुआ है। कुछ तुम लोग कुछ भी कर सकते हो। अरविंद फर्स्ट, कर, Karan second, Aakriti third, Dev Verma fourth, Ravi fifth, Zeeshan sixth, Crazy seventh, Aditya eight, Chetan Chetan on the ninth and it's your arm on the tenth position. चलो नेक्स्ट आ जाओ। Where did the first session of the Indian National Congress was held? पहली बार इंडियन नेशनल कांग्रेस कहां पर मिली थी? फर्स्ट सेशन कहां पे हुआ था? कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास या फिर न्यू दिल्ली? कहां पर हुआ था भाई? कहां पर हुआ था? अच्छा, सबका आंसर सी निकला तो इसका भी आंसर सी होगा क्या? हाँ, चालू बहुत हो तुम लोग। हाँ जी बताइए, कहां पर हुआ था सेशन? पहली बार कांग्रेस कहां मिली थी? बहत्तर डेलीगेट्स आए थे, कहां मिली थी? बहत्तर डेलीगेटों की कहां मिली थी? वहां मिली थी मैम, बॉम्बे में मिली थी, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, मार्क कर लो। गुड। अरे भाई साहब, मद्रास में क्यों मिले थे? मद्रास में क्यों मिले थे? पहला सेशन मद्रास में हुआ था, है? क्या कर दिया लग रहा है। तो Swatik on the first, Chetan second, Rao Akmal third, Shashank fourth, Icharam fifth, recorded sixth, Ayushi seventh, Pratibha eight, Sunny ninth and Artistic World on the tenth position. Next question पर आ जाओ। 1905 Bengal was partitioned by which viceroy? किस वायसराय ने बंगाल का पार्टीशन किया है? Lord Lytton, Lord Dufferin, Lord Curzon, Lord Ripon.
अच्छा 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 अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ जी। किसने किया है बंगाल का पार्टीशन? किसने किया है? किसने किया है? It was done by Lord Curzon ने, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा, मार्क कर लो। क्या है ये भाई, क्या कर रहे हो? तुमको कुछ और दिखाई दे रहा है क्या? तीसरी आंख है कोई तुम्हारी दो आंखों के अलावा? क्या हो रहा है ये? क्या बकवास कर रहे हो तुम लोग यहाँ पर? हाँ गंदे, ये क्या है? बेसिक सा क्वेश्चन था, Bengal was partition by which viceroy? इतने बड़े बड़े अक्षरों में लिखा भी है मैंने लॉर्ड कर्जन। क्या है ये? Zeeshan first, Divyansh second, Swastik third, Arvind fourth, Shukla fifth, recorded sixth, artistic world seven, Dev Verma eight, study dot com nine and Aditya on the tenth position. भाई तुम्हारी जितनी भी आंखें हैं सबको बंद करके एक आंख खोलो, दो आंखें खोलो सामने वाली, दैट्स इट। ब्लंडर करी तुमने, ब्लंडर, तुमने ये क्वेश्चन गलत करे, तुमने ब्लंडर कर चुके हो तुम, blunder. Name the movement launch following the partition of movement, partition of Bengal. Bengal के पार्टीशन में कौन सी मूवमेंट चलाई गई थी? Quit India movement, salt satyagraha, Swadeshi movement या फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस? हमें अपनों ने लूट लिया, गैरों की तो बारी ही नहीं आई। हाँ yes, it was Swadeshi movement, option number C आपका करेक्ट है, ठीक है ना, मार्क कर लो। Good. Keshav first, Shweta second, Jitendra third, crazy crazy on the fourth, Tanishka fifth, Arvind sixth, Aakriti seventh, Aditya eight, Zeeshan ninth and IK on the tenth position. Okay, अब तुम्हारे सामने आता है एक पजल, और पजल में तुम मुझे बताओ पहचान कौन कौन है ये व्यक्ति, कौन है आप, कौन हो तुम, कौन हो तुम, कहां से आए हैं, कौन हो तुम? Who is this person, who is this person? Ma'am आप किस पार्टी दे हैं? मेरी अपनी पार्टी चलती है बेटा, और मेरी पार्टी का नाम है शिगरफ मेंढक शेरनी पार्टी। पहचानो कौन है? Yes, he is Lord Curzon. वही कर्जन है ये जिसको तुमने अभी गलत मार्क किया था, ये वही कर्जन है, आंखें खोल के पहचान लो। रात में भी तुमसे कोई पूछे बंगाल का पार्टीशन कब हुआ था, कि कर्जन ने किया था, कर्जन ने किया था, कर्जन ने किया था। कोई भी तुमसे रात में पूछे, आधी रात को पूछे, कर्जन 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 ने किया था, कर्जन ने किया था, ठीक है ना। ये वही कर्जन है जिसको तुम अभी पीछे आंसर गलत करके आए हो। वो देखो लॉर्ड माउंटबेटन कह रहे हैं, शाबाशी देने का मन कर रहा है इनको, ऐसे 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 ऐसे। लॉर्ड माउंटबेटन है ये।
ठीक है ना। तो पहला आपका जो चैप्टर है उसका पहला पोर्शन हमने कंप्लीट कर लिया है। आगे बढ़ते हैं ग्रोथ ऑफ नेशनलिज्म पर। अब देखो नेशनलिज्म की फीलिंग लोगों के अंदर डेवलप हो गई है। अब ये नेशनलिज्म की फीलिंग आने से किस तरीके से इनमें अब पहिए लग गए हैं, रॉकेट की स्पीड से आगे चलेगी नेशनलिज्म की फीलिंग, ठीक है ना। चलो आ जाओ भाई। देखो अभी तक तुमने जो कहानी पढ़ी है वो पढ़ी है 1870 से लेकर, अ, 1916 की कहानी पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है। 1916 के बाद बेटा 1919 में यही नेशनलिज्म की फीलिंग को पहिए लग जाते हैं। पहिए का मतलब स्पीड हो जाती है, स्पीड में आती है। क्यों? क्योंकि भाई इसमें किस किस ने पार्टिसिपेट किया था बेटा, वह जैसे वर्कर्स हो गए, पीजेंट्स हो गए, स्टूडेंट्स हो गए, ट्राइबल्स हो गए, बिजनेसमैन हो गए, इन सबने अब आईएनसी को सपोर्ट करना शुरू कर दिया। हमारा सपोर्ट किसके साथ होगा? आईएनसी के साथ होगा। भारत की आजादी कौन दिलाएगा? आईएनसी दिलाएगी। तो चाहे वो वर्कर्स रहे हो, पीजेंट्स रहे हो, लेबर्स रहे हो, ट्राइबल्स रहे हो, बिजनेसमैन रहे हो, इन सबने आईएनसी यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस को सपोर्ट करना शुरू कर दिया था, ठीक है ना। वाई पीपल सपोर्टेड आईएनसी, भाई इन्होंने सपोर्ट क्यों किया था, क्या रीजन था? तो पहला रीजन था बेटा world war one. World war one जो आपकी चली थी 1914 से लेकर 1918 के बीच में, इसमें डिफेंस एक्सपेंडिचर बहुत ज्यादा बढ़ गया था। डिफेंस एक्सपेंडिचर का मतलब क्या हुआ कि आर्मी में लड़ाई झगड़े में बहुत पैसा खर्च हो रहा था। आईएनसी मना कर रही थी लड़ाई झगड़ा मत करो भाई, क्योंकि तुम अपना पैसा तो यूज कर नहीं रहे हो, तुम इंडियन, इंडिया का पैसा यूज कर रहे हो, इंडिया के लोग, इंडिया की आर्मी को यूज कर रहे हो, तो लोग हमारे मर रहे हैं, लड़ तुम रहे हो, ठीक है ना। तो डिफेंस एक्सपेंडिचर बढ़ गया था। डिफेंस एक्सपेंडिचर बढ़ गया, जब डिफेंस पैसा बढ़ गया तो भाई अब अंग्रेजों के पास पैसा नहीं है और पैसे खर्च करना लड़ाई में कहां से लाए, तो अंग्रेजों ने टैक्स लगाना शुरू कर दिया हमारे ऊपर, ठीक है ना, टैक्स इंपोजिशन कर दिया, टैक्स लगाना शुरू कर दिया। तो भाई आईएनसी ने बोला हमसे कम टैक्स लो। आपने अभी पढ़ा है एडमिनिस्ट्रेटिव में कि भाई टैक्स कम करिए, रेवेन्यू कम करिए, डिमांड रखी थी। तो एक रीजन ये आ गया कि भाई डिफेंस एक्सपेंडिचर इंक्रीज हो गया, जिसकी वजह से टैक्स भी इंक्रीज करना पड़ा। दूसरा बेटा फूड प्राइसेस इंक्रीज हो गई थी, सारा खाना मिलिट्री को जा रहा था, सारा खाना आर्मी के लिए जा रहा था, लोगों के खाने के लिए कुछ भी नहीं था, और जो भी था वो बहुत महंगा था, तो फूड प्राइसेस बढ़ गई। तीसरा क्या हुआ, रशियन रेवोल्यूशन हुआ था। अब रशिया में रेवोल्यूशन हो गया था तो वहां जो हमारी आर्मी लड़ रही थी वो लोग कुछ सीख के आए थे, तो उनके अंदर भी नेशनलिज्म की फीलिंग डेवलप हो गई थी। जो बड़े-बड़े बिजनेसमैन थे, इंडस्ट्रियलिस्ट थे, प्रॉफिट थे, इनको वर्ल्ड वॉर में बहुत फायदा हुआ। क्यों फायदा हुआ? क्योंकि अंग्रेज चले गए थे लड़ाई लड़ने, तो टाटा जैसी कंपनी ऊपर आ गई थी, तो ये लोग आईएनसी को सपोर्ट करने लगे। और पांचवा कह रहा है कि सोल्जर्स क्योंकि लड़ाई लड़कर वापस आ रहे थे तो इनके अंदर नेशनलिज्म की फीलिंग डेवलप हो गई थी। समझ में आया कि नहीं आया? तो these are the reasons जिसकी वजह से आईएनसी को सपोर्ट मिला था, ठीक है ना। इसी में अब गांधी जी की एंट्री होती है। देखो मैंने आपको क्या बताया, मैं ओहो देखो मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको यही बताया ना कि नाइनटीन, यही बताया ना कि 1919 से बहुत ज्यादा स्पीड अप हो गया था। तो गांधी जी की एंट्री हमारे कंट्री में 1915 में होती है, ठीक है ना। तो अब एक व्यक्ति आते हैं, ऐनक पहने लाठी पकड़े चलते थे वो शान से, जालिम कापे थर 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 सुनकर उनका नाम रे, बंदे में था दम वंदे मातरम, कत्था उनका छोटा सा और सनपट उनकी चाल रे, दुबले से पतले से थे वो चलते सीना तान के, बंदे में था दम वंदे मातरम। तो अब आते हैं गांधी जी की एंट्री। आज गांधी जी की एंट्री के होने से नेशनलिज्म की फीलिंग और ज्यादा लोगों के अंदर अब बढ़ने लगी थी, क्योंकि गांधी जी ऑलरेडी एक लड़ाई साउथ अफ्रीका में लड़कर हमारे इंडिया में आए थे। वहां भी वो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन यानी गोरे और काले के बीच की लड़ाई थी, वो लड़कर आ रहे थे, वहां वो सत्याग्रह कर कर आए हुए थे, ठीक है ना। ओके, तो 1915 में गांधी जी की एंट्री होती है। सत्या साउथ अफ्रीका में पहले से वो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन के लिए सत्याग्रह करके आ रहे थे। इंडिया आने के बाद वो उन्होंने इंडिया में उन्होंने ट्रैवल करना शुरू कर दिया, पूरे इंडिया में ट्रैवल किया। ट्रैवल क्यों किया? ताकि लोगों की प्रॉब्लम जान सके, लोगों को जान सके, यहाँ इंडिया में चल क्या रहा है जान सके, किस तरीके से अंग्रेज काम कर रहे हैं, कैसे नहीं कर रहे हैं, ये काम जान सके, ठीक है ना। तो क्यों ट्रैवल किया? लोगों को, लोगों को समझने के लिए, लोगों की नीड्स को समझने के लिए और लोगों की प्रॉब्लम्स को समझने के लिए उन्होंने ट्रैवल करना शुरू करा। जैसे ही बेटा इंडिया आए थे, इंडिया आने के बाद इन्होंने तीन सत्याग्रह करा था, तीन सत्याग्रह करे थे और ये सत्याग्रह इनके रीजनल थे। क्या बोलते हैं इनको? इनको बोलते हैं रीजनल सत्याग्रह। रीजनल का मतलब क्या हुआ कि एक particular area, at a particular, at a particular area, एक पर्टिकुलर एरिया में उन्होंने सत्याग्रह किया। जैसे चंपारण में किया था, कब किया? सॉरी, चंपारण में किया था। चंपारण कहाँ है? बिहार। तो बिहार सत्याग्रह किया था किस चीज के खिलाफ? पीजेंट्स के खिलाफ। जो इंडिगो प्लांटेशन हो रही थी वो बहुत ऑपरेसिव प्लांटेशन है, तो इस प्लांटेशन से रोकने के लिए किया था। दूसरा उन्होंने खेड़ा सत्याग्रह किया था, कहां पर? गुजरात में। किस चीज का था? लैंड रेवेन्यू को लेकर। एक्चुअली क्या था भाई, गुजरात में उस साल बारिश ही नहीं हुई। जब बारिश ही नहीं हुई तो फसल नहीं हो पाई, जब फसल नहीं हो पाई तो किसान को कोई फायदा नहीं हुआ। लेकिन सरकार कह रही थी हमको तो टैक्स चाहिए ही चाहिए, तुम्हारा फायदा हो रहा है नहीं हो रहा हमें नहीं मतलब, हमें पैसे ला कर दो। तो गांधी जी यहाँ सत्याग्रह करने गए थे कि भाई हमको, हम टैक्स नहीं देने की हालत में है। क्यों? क्योंकि भाई हमारा अनाज ही नहीं हुआ है, हमको खाने के लाले पड़ रहे हैं, तुम्हें पैसे की लगी हुई है, ठीक है ना। तीसरा था बेटा अहमदाबाद मिल स्ट्राइक। भाई क्या था कि भाई बीमारी फैल गई थी प्लेग की। प्लेग की बीमारी फैलने से क्या था भाई, वर्कर्स को निकाल दिया गया था। सॉरी हाँ नहीं नहीं नहीं, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक में वर्कर्स की सैलरी वेजेस को लेकर प्रॉब्लम थी। पहले हाइप कर दी थी बहुत ज्यादा, ठीक है, लेकिन बीमारी फैल गई, लोगों को निकाल दिया, वापस से रखा तो भाई पहले 35% हाइप कर दी, अब 11% करी, तो लोग इससे नाराज हो गए थे। मिल वर्कर की वेजेस को लेकर प्रॉब्लम थी। ये आप देख सकते हो चंपारण सत्याग्रह, अहमदाबाद सत्याग्रह एंड खेड़ा सत्याग्रह, ठीक है ना। ये दोनों गुजरात में हुए थे, वो बिहार में हुआ था। ये देखो, अब उसके बाद क्या हुआ था, रॉलेट एक्ट आया था। अब 1919 की बात अपन कर रहे हैं, सारी चीजें को 1917, 1918, 1919 की है सारी चीजें, ठीक है ना। 1919 में ब्रिटिशर्स ने एक एक्ट पास किया था और उसको हम बोलते हैं रॉलेट एक्ट। क्या है मैम ये रॉलेट एक्ट, किसने पास किया है, किसी को पता है क्या? What is this Rowlatt Act, come on tell me.
Why did student support to INC? भाई स्टूडेंट्स ने सपोर्ट किया क्योंकि वो भी किसी ना किसी से परेशान थे ना। कल को स्टूडेंट्स भी कह रहे थे कि जो अब स्टूडेंट है आज तुम आज तुम पढ़ रहे हो, कल को तुम एग्जामिनेशन दोगे आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, तुम्हें अंग्रेजों के अंडर रहकर काम करना पड़ेगा, वो चीज मंजूर नहीं थी। सुभाष चंद्र बोस जी ने क्या किया था? यही तो किया था भाई। सुभाष चंद्र बोस ने आईसीएस का एग्जामिनेशन क्लियर किया लेकिन नहीं ज्वाइन किया। क्यों? क्योंकि उन्होंने मंजूर नहीं था अंग्रेजों के अंडर काम करना। उमेश चंद्र बनर्जी, उनको निकाल दिया गया था आईसीएस के एग्जामिनेशन, उन्हें क्लियर कर लिया था, बंगाल में उनको उनसे हटा दिया गया था उनके पद से। क्यों? क्योंकि उन्होंने इक्वलिटी की बात करी थी, अंग्रेजों को अंग्रेजों के नीचे रहकर काम करना मंजूर नहीं था। हाँ हाँ, अरे बेटा more than three percent can not unite, नहीं यार कुछ भी लिख रहे हो तुम। ओके मैं बताती हूँ, देखो क्या रॉलेट एक्ट को इंट्रोड्यूस किया था सिडनी रॉलेट ने। किसने किया था? सिडनी रॉलेट ने सर, ठीक है ना। चूंकि ये रॉलेट ने ही इंट्रोड्यूस किया था इसीलिए इसको रॉलेट एक्ट कहा जाता है। क्या था ये रॉलेट एक्ट? इसी को हम ब्लैक एक्ट, डेविल एक्ट भी कहते हैं, ठीक है ना, ब्लैक एक्ट और डेविल एक्ट भी कहते हैं। इसमें पुलिस वालों के पास ये पावर आ गई थी कि वो किसी भी व्यक्ति को पकड़कर जेल में बंद कर सकता है बिना ये जाने, बिना ये बताए कि उसने कोई गलती, कोई जुर्म किया है कि नहीं किया है, और उस व्यक्ति का कोई भी केस नहीं लड़ा जाएगा कोर्ट में, ना उसका कोई वकील होगा, ना उसका कोई दलील होगा, ना वो कहीं अपील कर पाएगा, ठीक है ना। तो person for two years detain any person, किसी भी इंसान को पकड़ सकती है पुलिस वाले विदाउट ट्रायल, बिना मुकदमा चलाए उनके ऊपर और बिना ये देखे कि भाई उसने कोई ऑफेंस किया है कि नहीं किया है। इस एक्ट को गांधी जी ने और मोहम्मद अली जिन्ना दोनों ने क्रिटिसाइज किया था, मत पास करो ये एक्ट, ये इंपीरियल लेजिस्लेटिव में पास हुआ था। जैसे आज हम अपनी सांसद को पार्लियामेंट कहते हैं, उस वक्त उसको इंपीरियल लेजिस्लेटिव बोला जाता था, ठीक है ना। तो मोहम्मद अली जिन्ना और गांधी जी दोनों ने मना किया मत करो इसको पास, लेकिन फिर भी ये पास हो जाता है, ठीक है ना। इस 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 बिल के पास होने पर गांधी जी ने रॉलेट सत्याग्रह किया था। 6 अप्रैल 1919 के दिन एक non violent opposition for this act, non violent तरीके से प्रोटेस्ट किया था गांधी जी ने। ये रॉलेट सत्याग्रह बोलते हैं इसको। ये जो बेटा रॉलेट सत्याग्रह था ये ऑल ओवर इंडिया सत्याग्रह था। ये पहला सत्याग्रह ऐसा था जो पूरे इंडिया में किया गया था। इससे पहले चंपारण किया गया तो वो बिहार में था, खेड़ा किया गया तो गुजरात में था, अहमदाबाद किया गया तो भी गुजरात में था, तो एक पर्टिकुलर रीजन में था। लेकिन रॉलेट सत्याग्रह ये ऑल इंडिया स्ट्रगल थी, ऑल ओवर इंडिया किया गया था, ऑल ओवर इंडिया डेमोन्स्ट्रेशंस हुए थे, प्रोटेस्ट हुआ था और हड़ताल करी गई थी। ये आप देख सकते हो passive resistance against the black bills, उस टाइम के बाद का न्यूज़पेपर है ये, उस टाइम के टाइम का।
पैसिव रेजिस्टेंस, पैसिव रेजिस्टेंस का मतलब क्या हुआ? बहुत रेजिस्ट किया लोगों ने, बहुत मना किया लोगों ने, मत करो पास, मत करो पास, लेकिन अल्टीमेटली ये ब्लैक बिल पास हो ही गया था, ठीक है ना। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? इस तरीके से देखो चीजें आपको उस टाइम पर देखने को मिली थी। इसी का रिएक्शन था जलियांवाला बाग मैसेकर। कुछ लोग इस रॉलेट एक्ट के खिलाफ शांतिपूर्वक बैठकर प्रोटेस्ट कर रहे थे। जनरल डायर एंटर करते हैं, जनरल डायर एंटर करने पर उसका जो एग्जिट गेट है जलियांवाला बाग का उसको बंद करते हैं और सरेआम लोगों के सामने गोलियां चलाना शुरू कर देते हैं। इसी जलियांवाला बाग में कुछ लोग बैसाखी का मेला भी देखने आए थे, जो गांव के लोग थे वो एंजॉय करने आए थे, लेकिन उनको मौत के घाट उतार दिया गया। और कुछ लोग इस रॉलेट एक्ट के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे थे, ठीक है ना। तो ये था जलियांवाला बाग 13 अप्रैल 1919 की बात है। आउटकम ऑफ प्रोटेस्ट क्या था भाई? जलियांवाला बाग मैसेकर हत्याकांड हुआ था, 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। क्या था भाई? रॉलेट एक्ट के खिलाफ कुछ लोग साइलेंटली प्रोटेस्ट कर रहे थे और कुछ लोग यहाँ मेला देखने आए थे, जो विलेजर्स थे वो बैसाखी का मेला देखने आए थे। जनरल डायर एंटर करता है, सारे उसके जो ओनली एग्जिट गेट है, एक ही एग्जिट गेट था, उसको बंद करके आर्मी को ऑर्डर करता है कि ओपन फायर करो, सारे आम गोलियां चला दो, जिसमें हजारों लोगों की जान चली गई थी। और इस जलियांवाला बाग मैसेकर हत्याकांड की वजह से अपना गुस्सा रविंद्रनाथ टैगोर ने दिखाया और उनको जो ऑनर मिला हुआ था, जो प्राइज मिला था, नाइटहुड मिला था, उसको उन्होंने रिटर्न कर दिया। रविंद्रनाथ टैगोर रिएक्शन अवार्ड मिला था उन्हें नाइटहुड, उसको उन्होंने रिटर्न कर दिया था। मैं आपको यहाँ कुछ पिक्चर्स दिखाऊं। ये है जलियांवाला बाग मैसेकर। बेटा देखो ये आपको ऐसे दिख रहा है ना स्क्वायर में, ये ये आज भी गोलियों के निशान आपको देखने को मिलेंगे। जो कभी आप अगर अमृतसर गए, व्हाट इज मैसेकर? मैसेकर का मतलब होता है हत्याकांड, ठीक है ना। तो अगर कभी भी आपका मौका लगा अमृतसर जाने का, पंजाब अमृतसर में यह हादसा हुआ था, कभी मौका लगेगा तो आपको आज भी ये गोलियों के निशान आपको देखने को मिलेंगे। ये क्या है? ये एक कुआं है। जब गोलियां चलना शुरू हो गई, एग्जिट गेट तो बंद हो गया, तो लोगों ने अपनी जान बचाने के लिए लोग कुएं में कूद गए। लोगों को समझ में नहीं आया क्या करें हम, कहाँ अपनी जान बचा ले। तब अफरा तफरी मच गई, लोग भाग रहे हैं इधर उधर भाग रहे हैं, बच्चे बच्चे बूढ़े जवान सब लोग इधर उधर भाग रहे हैं। लोग अपनी जान बचाने के लिए कुएं में कूद गए थे। मैं आपको दिखा दूं, देखो इस तरीके से कुछ एंट्री गेट है। ये मेरे फोन से खिंची हुई फोटोज हैं, ये कोई बाहर की फोटोज नहीं है बेटा, ये मेरे फोन की फोटो है, ठीक है ना। ये वाली, ये वाली मेरे फोन की फोटो है, ये वाली भी है, ये वाली भी है। इस तरह से एंट्री होता है। This is the only exit gate. यहां से खड़े होके people were fired at from here, यहां से खड़े होकर गोलियां चलाई गई थी। आप देख सकते हो इस तरीके से बना रखा है, ठीक है ना। ये देखो किस तरीके से आज भी यहाँ गोलियों के निशान बने हुए हैं, ये गोलियों के निशान आज भी बने हुए हैं, ठीक है ना। ये वाली फोटो मेरे, ये वाली मेरी फोटो नहीं है, ये वाली थी मेरी फोटो, ठीक है ना। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? तो इसी खिलाफ ये जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था।
ओके, चलो आगे बात करते हैं। अब भाई जब जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ, जब इंडिया में ये सब चीजें चल रही थी, उसी वक्त सेकेंड वर्ल्ड वॉर भी चल रहा था, 1914 से लेकर 1918 तक, ठीक है ना। हाँ मैम, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में क्या हुआ था, अंग्रेजों ने टर्की के खलीफा, मुस्लिम्स के खलीफा के ऊपर हमला कर दिया। उस खलीफा के ऊपर हमला करा तो इंडिया के इंडिया में जो मुस्लिम्स थे वो नाराज हो गए, वो लोग नाराज थे बहुत ज्यादा, ठीक है ना। तो अब क्या है, Khilafat movement and non cooperation movement. भाई खिलाफत मूवमेंट किसने चलाई थी? मोहम्मद अली, अली ब्रदर से चलाई थी, मोहम्मद अली एंड शौकत अली, ठीक है ना। क्या रीजन था भाई, इंडियन मुस्लिम्स ये चाह रहे थे कि जो पावर सुल्तान की थी, जो खलीफा की थी टर्की में, उनकी सारी पावर्स वापस दे दी जाए। क्यों? क्योंकि अंग्रेजों ने टर्की के शान में गुस्ताखी कर दी थी, ठीक है ना। वेरएज गांधी जी ने क्या किया, गांधी जी ने बेटा इस खिलाफत मूवमेंट में जंप कर गए, वो खिलाफत मूवमेंट में वो आगे आ गए, उन्होंने बोला हम आपको मदद करेंगे। गांधी जी ने इस खिलाफत मूवमेंट में क्यों पार्टिसिपेट किया? गांधी जी ने इसलिए पार्टिसिपेट किया क्योंकि वो चाह रहे थे कि हिंदू और मुस्लिम की यूनिटी आ जाए, हिंदू प्लस मुस्लिम बेटा यूनाइट हो जाए। उस टाइम पर यूनिटी नहीं थी हमारे यहाँ हिंदू मुस्लिम्स में, ठीक है ना। तो गांधी जी ने बेटा नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चलाई थी और खिलाफत मूवमेंट अली ब्रदर से चलाई थी, जिसको हम बोलते हैं मोहम्मद अली एंड शौकत अली। इन दोनों ने मिलकर इसको इस इन दोनों ये यही दोनों लोग मोहम्मद अली एंड शौकत अली और गांधी जी ने मिलकर non cooperation and Khilafat movement चलाई थी। एक फुल फ्लेज एनसीएम यानी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चला दी थी। क्यों चलाई थी? ताकि यूनाइट कर सके किसको, हिंदूज एंड मुस्लिम्स को, ठीक है ना। एनसीएम 1921 और 22 में और ज्यादा स्पीड अप हो गई। स्पीड अप का मतलब इसमें और हवा लग गई। कैसे लग गई कि जो भी स्टूडेंट्स थे, लॉयर्स थे, कॉलेज के लोग थे, उन सबने गवर्नमेंट को बायकॉट कर दिया। लॉयर्स ने अपनी वकालत छोड़ दी। मोतीलाल नेहरू जी, सी आर दास, गोपाल गोपालाचारी, इन सबने अपनी लॉयर्स ने प्रैक्टिस छोड़ दी। खेड़ा में क्या हुआ, पीजेंट्स ने बोला कि अब हम आपको अंग्रेजों को रेवेन्यू नहीं देंगे। आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु ने ट्राइबल्स ने बोला फॉरेस्ट सत्याग्रह करना शुरू कर दिया, ठीक है ना। जो ब्रिटिशर्स के गुड्स थे, वो जो सामान इंग्लैंड से इंडिया में आकर बिकता था, वो सारे सामान को उन्होंने उठाकर बाइकआउट कर दिया था। ये सब चीजें क्यों करी थी भाई? क्योंकि गांधी जी का इन्फ्लुएंस बहुत ज्यादा था, लोग गांधी जी से बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस हो चुके थे। एक्चुअली मैं बता दूं आपको, गांधी जी का जो तरीका था ना प्रोटेस्ट करने का, वो हमारे लिए भी नया था और अंग्रेजों के लिए भी नया था। भाई 1857 के रिवोल्ट में अंग्रेजों ने क्या देखा, लड़ाई झगड़ा, लेकिन गांधी जी लड़ाई झगड़ा कर ही नहीं रहे। गांधी जी बहुत प्यार से बात कर रहे हैं, तो अंग्रेजों के लिए था यार ये है क्या, ये करना क्या चाह रहे हैं, उनको खुद समझ में नहीं आ रहा था। तो जितना वो नया तरीका हमारे लिए था, उतना ही वो नया अंग्रेजों के लिए भी था, गांधी जी का तरीका। क्योंकि हम हमारे क्या था, लड़ाई झगड़ा, उन्होंने दो मारे हम दस मारेंगे। गांधी जी का तरीका क्या था, तुमने एक मारा हम एक और खा लेंगे, मार लो लो मार लो, ये तरीका था। It was equally new for them also, ठीक है ना। तो गांधी जी एक तरीके से लोगों के महात्मा बन गए थे, भगवान बन गए थे। जो भी लड़ा, लोग लड़ाई लड़ रहे थे वो सारा कुछ क्रेडिट गांधी जी को उठाकर दिया जा रहा था। पीजेंट्स ने बोला हम रेवेन्यू नहीं देंगे, एग्रीकल्चर लेबर्स ने बोला कि भैया हमको जमीन दिला दो, कुछ लोगों ने अपना लड़ाई लड़ी लेकिन गांधी जी को क्रेडिट दिया। तो गांधी जी चाह रहे थे कि ऐसा सोसाइटी हम बनाए जहां पर कोई क्लास कॉन्फ्लिक्ट ना हो, कोई अपर क्लास लोअर कास्ट ना हो, ठीक है ना। लेकिन इस एनसीएम को रोकना पड़ा, इस नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो चली थी कि भाई अब हम आपको सहयोग नहीं करेंगे, आपको हम कोऑपरेट नहीं करेंगे। तो ये जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट थी ये 1922 में इसे कॉल ऑफ करनी पड़ी, इमीडिएटली कॉल ऑफ करनी पड़ी। क्यों करनी पड़ी? क्योंकि चौरी चौरा इंसिडेंट हो गया था। क्या है ये चौरी चौरा इंसिडेंट? देखो गांधी जी वॉयलेंस के बहुत अगेंस्ट थे, ठीक है ना। उन्होंने अब्रप्टली अचानक से एनसीएम बंद कर दी। क्यों कॉल ऑफ कर दी? क्योंकि फरवरी 1992 में क्या हुआ था, कुछ पीजेंट्स थे, ये लोग चुपचाप से बैठकर वायलेंट, चुपचाप से बैठकर प्रोटेस्ट कर रहे थे। कुछ 3000 पीजेंट्स नॉन वायलेंटली प्रोटेस्ट कर रहे थे। पुलिस वाले आए और लोगों, पुलिस वाले आए और लोगों पर लाठी चलाना शुरू कर दिया, मारना शुरू कर दिया। लोग गुस्सा में आ गए, लोग गुस्से में आ गए तो लोगों ने पुलिस वालों के ऊपर और पुलिस वाले की चौकी में आग लगा दिया। तो गांधी जी ने बोला नहीं नहीं नहीं, ये तो हमारा तरीका ही नहीं लड़ाई लड़ने का। तो उनको नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट बंद करनी पड़ी और उनको बोला, और उन्होंने बोला कि पहले मुझे लोगों को ट्रेन करना पड़ेगा कि किस तरीके से आपको लड़ाई लड़नी है, तब हम कोई लड़ाई लड़ पाएंगे। तो 3000 नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट, पुलिसमैन ने उनको मारा बहुत। पुलिस पीजेंट्स ने क्या किया, पुलिस स्टेशन के ऊपर आग लगा दी जिसमें 22 पुलिसमैन की डेथ हो गई थी। गांधी जी ने इंस्टेंटली फौरन ही इसको बंद कर दी, all of the non cooperation movement, ठीक है ना। लेकिन इस एनसीएम में कई सारे नए आइडियाज भी स्प्रेड हुए थे, जैसे, आ, जैसे कि भाई लोग समझ गए थे कि हमको अब किस तरीके से लड़ाई लड़नी है, हमें अंग्रेजों को कोऑपरेट नहीं करना है। विद इन द कांग्रेस भी दो आइडिया निकल के आए थे। कुछ लोग कह रहे थे कि भाई हमको अभी गांव में और सपोर्ट लेना चाहिए। कांग्रेस में कुछ लोग ये कह रहे थे कि हमें अभी गांव में और सपोर्ट लेना चाहिए। कुछ लोग बोल रहे थे कि नहीं नहीं अब सपोर्ट की जरूरत नहीं है, हमको इलेक्शन लड़ना चाहिए। इसी बीच फॉर्मेशन ऑफ आरएसएस हो जाती है, यानी दैट इज राष्ट्रीय संघ सेवक, राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ, और सीपीआई बन जाती है, that is communist party of India, ठीक है ना। ये जो आ, इसके बाद कुछ भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद और सुखदेव की बातें आएंगी। इन लोगों ने मिलकर एचएसआरए बनाया था, that is Hindustan Socialist Republican Association, ठीक है ना। इन लोगों ने मिलकर बनाई हुई थी। कहां पर, कब बनाया था? 1928 में बनाया था। कहां बनाया था? फिरोज शाह कोटला दिल्ली में बनाया था, जो मैदान है यहाँ पर आपका आईपीएल होता है, ठीक है ना। 17 दिसंबर 1928 के दिन भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद एंड राजगुरु ने कुछ लोगों को मारा, किल्ड स्लॉन्डर्स, पुलिस ऑफिसर्स को मारा जो लाठी चार्ज में इंक्लूडेड थे जब लाला लाजपत राय की डेथ हो गई थी, ठीक है ना। इनको मारा था। क्या हुआ था भाई, ये आप देख सकते हैं, he is Bhagat, he is Bhagat Singh and he is सॉरी ये आपको देख, आपको भगत सिंह दिख रहे हैं और आपको ये चंद्रशेखर आजाद देखने को मिल रहे हैं। On 8 April 1929 Bhagat Singh and Batukeshwari Dutt, इन लोगों ने सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली यानी जो पार्लियामेंट है इनके ऊपर बम फेंक दिया था। लेकिन इनका एम ये नहीं था कि वो कुछ किसी को मारे, उनका एम ये था कि भाई to make the hear deaf, कि भाई जो बहरे हो गए हैं इंडियंस उनको भी सुनाई दी जाए कि भाई ये अंग्रेज क्या कर रहे हैं, उठो लड़ाई लड़ो। तो भगत सिंह, सुखदेव एंड राजगुरु, इन तीनों को एक साथ 23 मार्च 1931 के दिन फांसी पर लटका दिया गया था। Ma'am what is NCM? NCM है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। ऐसे सवाल पूछोगे तुम लोग क्या लिख कर आओगे यार एग्जाम में, ठीक है ना। फिर 1922 और 1929 के बीच में क्या हुआ? 1927 में बेटा साइमन कमीशन आया था, ठीक है ना। क्या है ये साइमन कमीशन? साइमन कमीशन आया था इंडिया का पॉलिटिकल फ्यूचर डिसाइड करने के लिए। ये इसको कौन लेकर आया था? सर जॉन साइमन लेकर आए थे, इसीलिए इसका नाम साइमन कमीशन रखा गया था। इसमें सात मेंबर्स थे, सात लोगों का एक कमीशन था, लेकिन सारे के सारे अंग्रेज थे, एक भी इंडियन नहीं था, ठीक है ना। तो लोगों ने नारे लगाए go back Simon, go back Simon. क्यों लगाए नारे? क्योंकि भाई हमारा देश, हमारी हमारे हमारी सरकार होगी, हमारे लोग हैं, हमारी मिट्टी है, इस देश को कैसे चलाना है वो तुम क्यों बता रहे हो, हम खुद डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है ना। तो लोगों ने क्या अपोज किया, साइमन कमीशन को अपोज किया और नारा लगाया गो बैक साइमन, ठीक है ना। तो साइमन कमीशन कब आया, क्या था इसमें? तो इसमें आपके ये आप देख लो, सात मेंबर का एक ही कमीशन था कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म करने के लिए। क्यों आया था? सात मेंबर आए थे जिसमें सबके सब अंग्रेज थे, कोई भी देसी नहीं था, ठीक है ना। किसने इसको अपोज किया? कांग्रेस ने भी अपोज किया, मुस्लिम लीग ने भी अपोज किया और हिंदू महासभा ने भी इसको अपोज किया। कहाँ आई थी? बॉम्बे में आई थी। कब आई थी? तीन फरवरी में आई थी। कांग्रेस सेशन मद्रास 1927 में इस साइमन कमीशन को बायकॉट किया गया। क्या बोला गया? In every stage and in any form, हर जगह करेंगे और जितना हो सकता है साइमन कमीशन को बायकॉट करेंगे, ठीक है ना। आगे बढ़िए, देखिए आप देख सकते हैं साइमन कमीशन है ये, देखो किस तरह के साइमन कमीशन। अब साइमन कमीशन 1928 में इसको बायकॉट करा गया और 1929 में जवाहरलाल नेहरू जी ने बोला बहुत हुआ, बहुत हो गया हमारा सब्र का अब पहाड़ बांध हमारा टूट चुका है। और उन्होंने बोला 1929 26 जनवरी 1930 के दिन 1929 में लाहौर सेशन में पूर्ण स्वराज डिक्लेयर किया गया था और ये बोला गया था इस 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 सेशन में कि 26 जनवरी 1930 के दिन हम अपना इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करेंगे, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया था। पूर्ण स्वराज की डिमांड आई थी 1929 में under the presidentship of Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru ने बोला 1929 के सेशन में, लाहौर में सेशन हुआ था बेटा, और उन्होंने बोला कि हम पूर्ण स्वराज लाएंगे। पूर्ण स्वराज का मतलब कंप्लीट इंडिपेंडेंस होगा, अब अंग्रेजों का राज खत्म और 26 जनवरी 1930 के दिन हम अपना इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करेंगे। लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है, हमको आजादी नहीं मिल पाती। तो बेटा इसी डेट को मेमोरेबल बनाने के लिए हमारा भारत का संविधान बनकर तैयार हो गया था 26 नवंबर 1949 के दिन, लेकिन 26 जनवरी को मेमोरेबल बनाने के लिए ये दो महीने का वेट किया गया और 26 जनवरी 1950 के दिन हमारा भारत का संविधान लागू किया गया था। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? चलो अब कुछ क्वेश्चंस है, फटाफट से अपन कुछ क्वेश्चंस करेंगे। आज जरा क्वेश्चन कर लेते हैं। Gandhi ji arrived India from dash in 1915। Gandhi ji कहाँ से आए थे इन 1915 में, बताओ गांधी जी कहाँ से आए थे? डाउट लाठी चार्ज क्यों हुआ था बेटा? साइमन कमीशन को लाला लाजपत राय और कई सारे लोग साइमन कमीशन को अपोज कर रहे थे, उसमें पुलिस वालों ने उन लोगों के ऊपर लाठी चला दी थी, जिसमें लाला लाजपत राय की इस लाठी चार्ज में साइमन कमीशन को अपोज करने में डेथ हो गई थी, ठीक है ना। हाँ जी, तो कहाँ से आए थे? जापान से आए थे, साउथ अफ्रीका, यूएसए या फिर चाइना? बी कह रहे हो तुम लोग। मुंबई से गई दिल्ली, दिल्ली से गई पटना, पटना से गई सजना, मुंबई से गई दिल्ली, दिल्ली से गई पुणे, पुणे से गई पटना, फिर भी न मिला सजना। हाँ जी, see the correct option is option number B, South Africa से आए थे। कब आए थे बेटा? 1915 में आए थे। ऑप्शन नंबर बी आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा। गुड। तो Shashank first, doctor Gulab second, Tejasvi third, Bilal fourth, Maya fifth, Sunny sixth, Tarishri Sant on the seventh, Tarishri, Divyansh eight, Bablu ninth and Swatik on the tenth position. Next question, गाने में हंस रहे हो तुम लोग, हाँ? What was the first movement successfully led by Gandhi ji in India? सबसे पहले इंडिया में आकर गांधी जी ने कौन सी मूवमेंट चलाई थी? Champaran, Natal, quit India movement, Punjab movement, बताओ। हर शाम आंखों पर। यस, तो it was Champaran movement, option number A आपका करेक्ट है। करेक्ट आप लोग आंसर कर रहे हो। देख लेते हैं। अरे गजब, मैं ते गई मोए मोए कर दिया तुमने, मोए मोए कर दिया। क्या है ये बकवास आंसर है? क्या है ये नेटल मूवमेंट? कौन सा नेटल मूवमेंट है, कहाँ की है? नाम तक नहीं बोला मैंने नेटल का। D O N K E Y. Pratibha first, Shashank second, Dhanashree third, Aditya fourth, Rajesh fifth, Priya sixth, Sanya seventh, recorded eight, Ishan ninth and Zeeshan on the tenth position. Next, dash returned his knighthood after learning about Jallianwala Bagh massacre. किसने अपना ये प्राइज नाइटहुड वापस कर दिया था जलियांवाला बाग मैसेकर हत्याकांड के बाद? बताइए किसने वापस कर दिया था? लाला लाजपत राय ने करा था, महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर ने या फिर आर सी मुखर्जी?
किसने किया था? किसने? पता करो। कोकिला बेन आती हुई क्लास में। Yes, so it was done by Rabindranath Tagore ji. Option number C आपका करेक्ट है। Good. Aditya first, Pratibha second, Swatik third, Ayesha fourth, Divyansh fifth, Zeeshan sixth, Priyanka seventh, SSG eight, Ayush ninth and Shizuka on the tenth position. ओहो, शिजुका भी है हमारी क्लास में। Shizuka, Shizuka. Okay, dash was one of the leaders of the Khilafat movement. Khilafat movement के इनमें से कौन से लीडर है? मोहम्मद अली, इंदिरा गांधी, बादशाह खान या Jawaharlal Nehru? My God, please don't mark Indira Gandhi. सच में मेरा कत्ल यहीं पे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा कत्ल अगर जिसने भी इंदिरा गांधी मार्क कर दिया तो। यस, हाँ जी, तो it was, he was Mohammad Ali and Shaukat Ali. Mohammad Ali दिया हुआ है तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। मार्क कर लो भाई ऑप्शन नंबर ए। अरे भाई साहब, बादशाह खान क्या भैया, शाहरुख खान आ गया क्या? बादशाह खान, हाँ Badshah Khan. Pratibha first, Aditya second, Bablu third, Swatik fourth, Chitra fifth, Adrit sixth, Zeeshan seven, Shizuka eight, Purushottam Pandey ninth and Art and Craft Corner the 10th position. Next question. Dash and Muslim League signed as a historic pact of Lucknow in 1916. 1916 में जो लखनऊ पैक्ट हुआ था वो किस किस के बीच में हुआ था? मुस्लिम लीग और किसके बीच में? Communist party, British empire, Congress या सोशलिस्ट पार्टी? बताओ। <clears throat> Yes, तो it was between the Congress and the Muslim League. Option number C जो है वो आपका करेक्ट है। गुड। अरे गजब, कम्युनिस्ट पार्टी, हाँ हाँ, हमारे यहाँ तो तब एसएमएस पार्टी भी थी ना, शीघ्र मेंढक शेरनी पार्टी भी थी, और बहुत सारी पार्टी थी, 4 बजे वाली भी पार्टी हो रही थी हमारे यहाँ, बहुत सारी पार्टियाँ थी, सबने मिलकर मुस्लिम लीग के साथ कांग्रेस यहाँ पर हम लोगों ने साइन करा था, हिस्टोरिक पैक्ट किया था कि भाई 4 बज गए लेकिन पार्टी अभी बाकी है, सबने किया था बेटा, सबने किया था, ठीक है ना। तुमने बहुत अच्छा आंसर दिया है, बिल्कुल D O N K E Y वाला आंसर दिया है तुम लोगों ने, D O N K E Y into infinity तक लगा लो।
Ayushi first, Imang second, Pratibha third, Antaryami on the fourth, Swatik fifth, Zishan sixth, Shadow eight, recorded ninth, sorry recorded eighth, art and craft ninth and Divyansh on the tenth position. Next, Jallianwala Bagh massacre took place in, मालिक हाथ जोड़ के विनती है सही मार करना। जलियांवाला बाग मैसेकर कब हुआ था बताओ? When was Jallianwala Bagh massacre took place? मोए मोए नहीं हुआ है, मोए मोए to the power of infinity. मोए मोए का स्क्वायर रूट और रूट पूट निकाल के पावर ऑफ इंफिनिटी लगा दो इसमें। Jallianwala Bagh massacre took place on 13 April 1919। Option number A आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। मार्क कर लीजिए भाई ऑप्शन नंबर ए। उम्मीद तो मुझे नहीं है, बाकी देखते हैं। चलो तुमने मेरी उम्मीदों पे खड़े होता गए। Good. So Pratibha first, Swatik second, Zeeshan eight third, Purushottam fourth, Arvind fifth, Ayesha six, Dipendra seven, Divyansh eight, Ayush ninth and Ashish on the tenth position. Next आ जाओ। Defence expenditure of British government increase in year after. जो डिफेंस एक्सपेंडिचर बढ़ गया था अंग्रेजों का 1919 में, वो किसके बाद बढ़ गया था? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद, बंगाल फेमाइन के बाद, हिमालयन अर्थक्वेक के बाद या फिर जापान वॉर के बाद? बताओ। What are you writing? A. इसमें भी कुछ लोग होंगे हिमालयन अर्थक्वेक लगा रहे होंगे, जिनके पास यू नो हंड्रेड परसेंट से जिसके पास हंड्रेड परसेंट से भी ज्यादा बुद्धि होती है, जो बुद्धिमान का भी मान होता है, समझ रहे हो वो। Yes, the correct option is option number first, A है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। देखा, मैंने कहा था ना बुद्धि होगी, ये वो लोग हैं। Savita first, Shubham second, Swatik third, Pratibha fourth, Seema fifth, Bablu sixth, Manoj seventh, Yash eight, Anurag ninth and Simran on the tenth position. चलो भाई नेक्स्ट आते हैं। Gandhi ji led mill worker strike in Ahmedabad in. Gandhi ji ने मिल वर्कर की जो स्ट्राइक चल रही थी अहमदाबाद में, वो कब स्टार्ट करी थी? वाह भाई वाह, क्या सवाल आया है। कब स्टार्ट करी? 1915, 1918, 1919 या 1922? चलो बताओ, देखते हैं। बहुत ही मिक्स आंसर आएंगे, मुझे पता है, बहुत मिक्स्ड आंसर आने वाले हैं, किसी को नहीं पता होगा। Nobody knows it, nobody knows it. जिसने भी इसका करेक्ट आंसर दिया है ना, उसको मेरी तरफ से एक हजार रुपए दिया जाएगा, एक हजार रुपए तुमको मिलेगा जिसने भी इसका करेक्ट आंसर दिया है। कुछ ए लिख रहे हैं, कुछ बी लिख रहे हैं। मालिक ये बताओ, जब गांधी जी 1915 में आए तो दो तीन साल तो उन्होंने ट्रेवल ही किया, तो तुम ए क्यों लिख रहे हो? 1918 is the correct answer. Milk strike इसी में हुई थी, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। पता था मुझको, पता था मुझको, पता था मुझको, मोए मोए, डबल मो मोए, ट्रिपल मोए मोए, बहुत ही गलत आंसर दिया मालिक। जब गांधी जी 1915 में एंटर किए ही थे और एंटर करते ही अहमदाबाद चलो मिल्क स्ट्राइक करनी है, ढीला ढीला है क्या? हाँ देखो जरा, अब सब भी लिखने लगे। D O N K E Y, गलत नहीं बोलते हम, हम बिल्कुल करेक्ट बोलते हैं। तो Priya first, Gulab second, Shizuka third, Krishna fourth, Zeeshan fifth, art and craft sixth, artistic world seven, Madan Pandey eight, Surendra ninth and Sarfaraz Alam on the tenth position. ठीक है, चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। Next question, Simon commission, commission was headed by, ma'am पैसे नहीं, गूगल पे हो गए, ऑनलाइन हो गए, ये लो, ठीक है ना, चेक कर लेना भाई अपने अपने खातों में, हजार रुपए आ गए होंगे सब में। Simon Commission was headed by Lord Kingsford, Lord Simon, Lord Hastings या Lord Curzon. It was by Lord Simon, है ना, Sir John Simon. Option number B आपका करेक्ट है, मार्क कर लो option number B. Yes, results देख लो क्या है। है कोई किंग्सफोर्ड? क्या लगते हैं तुम्हारे, क्या लगते हैं? ऐसे भी लोग हैं। Chetan first, Bablu second, Swatik third, Pratibha fourth, Zeeshan fifth, Arvind sixth, creator seven, Divyansh eight, Rusher ninth, Vaishnavi tenth. Next, Congress fought for Purna Swaraj under the leadership of. Congress ने जो पूर्ण स्वराज की डिमांड रखी थी, ये डिमांड किस प्रेसिडेंट के अंडर में हुई थी? सुभाष चंद्र बोस, लाला लाजपत राय, जवाहरलाल नेहरू या बाल गंगाधर तिलक? अच्छा, इस क्लास में कोई ऐसा भी है जो मुझे बोल रहा है कि मैम ये नहीं होता है, ये होता है। तुम्हारे लिए बेटा मोए मोए हद है यार। See, it was done under the presidentship of Jawaharlal Nehru. Option number C आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा, मार्क कर लो। वो देखो कौन है ये भी लगा रहा है, लाला लाजपत राय कहां से आ गए बीच में? हाँ कहां से ये आ गए बीच में? भैया ये 1928 में इनकी मृत्यु हो गई थी। पूर्ण स्वराज की डिमांड 1929, 1930 में आई है। तुम तो मरे को भी जिंदा कर रहे हो यार।
लीला ही अलग है तुम्हारी तो। Divyansh first, Bablu second, Swatik third, Zeeshan fourth, Shizuka fifth, Shukla six, Saiba seventh, Bilal eight, Shashank ninth and Ananya on the tenth position. अपने आप बोल रहे हो तुम लोग, अपने आप बोल रहे हो डोंकी डोंकी डोंकी। मैंने नहीं बोला, मैं बोलती हूँ D O N K E Y. भाई डंकी कुछ और होता है और ये कुछ और होता है। ज्यादा अंग्रेज हो गए तुम लोग, ज्यादा अंग्रेज ना बनो। चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट पर आते हैं। अब आते हैं अपन तीसरा portion and that is the making of the national movement का अपन अब पढ़ने वाले हैं 1930 से लेकर, भाई 1930 की बात आ गई ना, पूर्ण स्वराज की डिमांड आ गई 1930 में, 1930 से लेकर अब उन्नीस सैतालीस, nineteen forty seven, thirty, forty, सत्रह साल की कहानी और पढ़ेंगे अपन, ठीक है ना। चलो आ जाओ। देखो तो इससे पहले लेक्चर वन, मतलब इससे पहले वाले पोर्शन में आपने क्या पढ़ा, 1870 से लेकर 1912 की कहानी पढ़ी, जिसमें arms act, vernacular press act और वर्नाकुलर एक्ट आया, प्रेस एक्ट आया था, ठीक है ना। फिर आपने 1916 से लेकर अभी 1929 30 तक कहानी पढ़ी, क्या सत्याग्रह हुए थे, रॉलेट एक्ट आया था, नॉन कोऑपरेशन, खिलाफत मूवमेंट, चौरी चौरा और पूर्ण स्वराज पढ़ लिया। इसमें आप क्या पढ़ने वाले हो, अब आपका इसमें आएगा सीडीएम। सीडीएम क्या है, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, कि अब हम आपको डिसओबे भी करेंगे, आप बोलोगे टैक्स दो हम नहीं देंगे, आप बोलोगे ये मत लैंड रेवेन्यू दो हम नहीं देंगे, अब हम आपको डिसओबे भी करेंगे, ठीक है ना। तो इसमें आप दांडी मार्च पढ़ोगे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट पढ़ोगे, quit India movement, cabinet mission plan, demand for new country, Pakistan और इंडिपेंडेंस के बारे में पढ़ोगे। सबसे पहले अपन स्टार्ट करेंगे बेटा दांडी मार्च से। दांडी मार्च कहां से कहां तक हुई थी, गांधी जी ने ये एक यात्रा करी थी from Sabarmati Ashram to Dandi coast, Gujarat में, ठीक है ना, जिसमें उन्होंने नमक पर जो टैक्स लगाया जाता है, भाई नमक एक ऐसी चीज है जो हर कोई खाता है, हिंदू मुस्लिम आ, खाता है, अपर क्लास लोअर कास्ट खाता है, अमीर गरीब हर कोई नमक खाता है, बिना नमक की कोई चीज नहीं होती, यहाँ तक कि मसाला भी नमक में पड़-, म-, म-, नम-, मसाले भी, मसाले में भी नमक पड़ता है, ठीक है ना, जख्मों पर नमक डाला जाता है, तो ये तो खाने की अपन बात कर रहे हैं, ठीक है। तो दांडी मार्च में गांधी जी ने नमक पर जो टैक्स हमसे अंग्रेज ले रहे थे, हमारे देश में बनाते भी थे, हमसे टैक्स भी लेते थे, डबल लूट मची थी यार, ओके, डबल लूट मची हुई थी। तो गांधी जी ने इस टैक्स, इस सॉल्ट टैक्स पर सॉल्ट मैन्युफैक्चर करके सॉल्ट टैक्स खत्म कर दिया, ठीक है ना। तो ये दांडी मार्च हो रखी थी। दांडी मार्च कब हुई थी बेटा, बारह, ट्वेल्थ मार्च 1930 में हुई थी। टैक्स ऑन सॉल्ट, जो सॉल्ट पर टैक्स लगाया जा रहा था, एक मिनट यार, जो सॉल्ट पर टैक्स लगाया जा रहा था वो उन्होंने अबॉलिश कर दिया, यानी कि खत्म कर दिया था, ठीक है ना। गांधी जी ने यात्रा कहाँ से करी थी? साबरमती से लेकर दांडी तक करी थी। उनको और दूसरे लीडर्स ने भी ज्वाइन करा था। इस सॉल्ट टैक्स को वो सिंफुल बोलते थे, क्यों? क्योंकि भाई ये एक असेंशियल आइटम है लोगों के खाने का, ठीक है ना। तो उन्होंने 240 मील की यात्रा तय करी थी, डांडी कोस्ट पहुँचे थे और वहाँ पर उन्होंने सॉल्ट मैन्युफैक्चर करा था, पानी को गर्म करके सॉल्ट मैन्युफैक्चर कर दिया था, ठीक है ना। सॉल्ट लॉ क्या था? ये अंग्रेजों के पास अकेला राइट था, मोनोपोली थी, अकेला राइट था कि वो सॉल्ट को मैन्युफैक्चर कर सकते हैं और उसी, उसी को बेच भी सकते हैं, किसी और के पास ये राइट नहीं था। लेकिन गांधी जी ने यहाँ पर सॉल्ट बना दिया था, तो सॉल्ट मार्च में सब ने पार्टिसिपेट किया था, वुमेन्स ने पार्टिसिपेट किया था, पीजेंट्स ने किया था और रिच पीपल ने भी पार्टिसिपेट किया था। ये आप देख सकते हो, देखो किस तरीके से गांधी जी के साथ लोग चल रहे थे, ठीक है। अब इसके बाद क्या हुआ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आता है 1935 की अपन बात करेंगे। देखो अब यहाँ देखो क्या हुआ, सीधे वो आपको 1930 से लेकर अब वो सीधे 1935 ले आ रहा है। 1935 में क्या हुआ था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था, क्योंकि लोगों ने इतना प्रेशर बना दिया था अंग्रेजों के ऊपर कि अब इनको कुछ चेंजेस करना जरूरी था। क्यों? अगर चेंजेस नहीं करते तो फिर मुँह की खाते अंग्रेज। तो अब उन्होंने बोला कि भाई क्योंकि लोगों ने प्रेशर बहुत बना दिया है, because of the pressure from the people, लोगों से इतना उनको झेलना पड़ रहा है कि उनको कुछ चीजें करना जरूरी है। तो उन्होंने क्या किया, इस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दे दी स्टेट्स को कि ठीक है भाई आप लोग अपने अपने स्टेट में अपनी अपनी सरकारें बना सकते हैं, लेकिन उन सबका हेड गवर्नर जनरल होगा हमारा, ठीक है ना, ठीक है ना। 1937 में इलेक्शंस अनाउंस कर दिए गए थे, जिसमें कांग्रेस ने बहुत अच्छा किया था। 11 में से 7 जगह कांग्रेस आई थी और इसीलिए मुस्लिम लीग नाराज हो गया था कि भाई 11 में से 7 जगह कांग्रेस आ गई है तो हम तो हमेशा सेकेंडरी रहेंगे, हमको कभी चांस नहीं मिलेगा। तो दिस वाज अनदर रीजन जिसकी वजह से मुस्लिम लीग ने अलग से सेपरेट इलेक्टोरेट मुस्लिम्स की डिमांड करी थी, ठीक है ना। तो ये प्रोविजंस थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के। अब उसी बीच देखो 1937 में इलेक्शंस हुए, 1939 में वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो गई और 45 तक चली थी। एक तरफ थे अलाइड पावर्स और एक तरफ थे एक्सिस पावर्स। अलाइड पावर्स में कौन थे बेटा? इनको बोलते हैं France, Britain, USA, Russia and Poland, ठीक है ना। और एक्सिस पावर में Germany, Italy and Japan. Allied power जीत गए थे, एक्सिस पावर हार गए थे, ठीक है ना। अब ब्रिटेन कहाँ है? देखो ब्रिटेन यहाँ पर है, अलाइड पावर में। ब्रिटेन ने बिना इंडिया के लोगों से पूछे इस सेकेंड वर्ल्ड वॉर में कूद गए, वो अंदर जंप कर गए। एक तरफ लोग नाराज हैं और बिना लोगों से पूछे सेकंड वर्ल्ड वॉर में जंप कर गए। जब जंप कर गए तो कांग्रेस के लोग नाराज हो गए। जब कांग्रेस के लोग नाराज हो गए तो इससे उन्होंने अपनी अपनी मिनिस्ट्रीज में इस्तीफा दे दिया, रिजाइन कर दिया था, ठीक है ना। जब ये वर्ल्ड वॉर टू में कूदे थे अंग्रेज, जब वर्ल्ड वॉर टू में कूदे थे तो उन्होंने हेल्प मांगी थी कांग्रेस से कि आप हमको सपोर्ट करो। कांग्रेस ने बोला हम तुमको सपोर्ट करेंगे लेकिन एक शर्त पर।
लड़ाई के बाद अब हमको हमारी फ्रीडम दे दोगे, आजाद कर दोगे, इंडिपेंडेंस दे दोगे। अंग्रेजों ने कुछ नहीं बोला, तो Congress ready, ready to support the Britain. Congress ready थी कि भाई ठीक है, लड़ाई में आपकी लड़ाई हो रही है, हम आपको सपोर्ट करने को तैयार है, लेकिन बदले में, में हमको भी क्या चाहिए ब्रिटेन, हमको चाहिए इंडिपेंडेंस। लेकिन ब्रिटिशर्स ने मना कर दिया, उन्होंने बोला हम नहीं दे पाएँगे भाई, तुम्हारे ऊपर हुकूमत करने में हमको बड़ा मजा आ रहा है। आउटकम क्या निकला, कांग्रेस मिनिस्टर ने रिजाइन कर दिया। इस रेजिग्नेशन से ब्रिटिशर्स ही बहुत खुश हुए कि अच्छा है भाई, ग्यारह में से सात जगह अंग-, अ, कांग्रेस वाले आ गए थे, तो सात के सातों ने रिजाइन कर दिया। तो अंग्रेजों ने क्या बोला, अच्छा चले गए, बला टली कम से कम, हमारा इंपैक्ट बढ़ेगा। और मुस्लिम लीग भी खुश हो गई। क्यों खुश हो गई? क्योंकि सात में से ग्यारह ज-, सॉरी, ग्यारह में से सात जगह कांग्रेस आई थी, तो मुस्लिम लीग खुश हुई, अच्छा यार कम से कम इनका इंपैक्ट कम होगा, हमारी कोई चांसेस बढ़ जाएँगी आगे, ठीक है ना। तो ये, ये चीज हो गई थी। आगे बढ़ो, ये वर्ल्ड वॉर टू की बात है, ठीक है ना। अब आता है आपका क्विट इंडिया मूवमेंट। देखो क्या था भाई क्विट इंडिया मूवमेंट में, समझने की आपको, आपको जरूरत है, थोड़ा समझना। देखो क्या था क्विट इंडिया मूवमेंट क्यों आई वो बता रहे हैं। वर्ल्ड वॉर टू चले नाइनटीन थर्टी नाइन से लेकर नाइनटीन फोर्टी फाइव के बीच में। एक तरफ अलाइड पावर्स थे, एक तरफ आपके एक्सिस पावर्स थे। अलाइड पावर्स में कौन था? Britain, France, USA, USSR and Poland. और एक्सिस पावर में जापान, जर्मनी, इटली, ठीक है ना। इसी बीच क्या हुआ था बेटा, सुभाष चंद्र बोस जापान गए थे और आईएनए की वहाँ पर फॉर्मेशन हो गई थी। रास बिहारी घोष ने इंडियन इंडिपेंडेंस लीग बनाई थी और Subhash Chandra Bose was the supreme commander of Indian National Army, ठीक है ना। सुभाष चंद्र बोस को जापान की आर्मी से सपोर्ट मिला और ये हमारे इंडिया में इस तरफ से ईस्ट से आ रहे थे, ठीक है ना, ईस्ट से आ रहे थे, ठीक है ना। क्लियर है कि नहीं क्लियर है, समझ में आया कि नहीं आया? अब क्या था कि जब ये लड़ाई हो रही थी, जब ये लड़ाई हो रही, सॉरी सॉरी जापान का सपोर्ट नहीं, जापान का सपोर्ट नहीं यार, मैंने उल्टा बोल दिया भाई, लड़ाई हो रही थी। अब देखो जापान और ब्रिटेन अलग-अलग ग्रुप में है, अलग-अलग ग्रुप में है ना। तो देखो जापान जो है वो ब्रिटेन को पसंद नहीं कर रहा है और इंडिया, इंडिया तो ब्रिटेन की एक कॉलोनी है, तो जापान जो है हमारी तरफ बढ़ने लगा था, जापान हमारी तरफ आ रहा था। क्यों आ रहा था? हमारे ऊपर हमला करने। हमारे ऊपर हमला क्यों कर रहा है? क्योंकि हम ब्रिटेन की कॉलोनी है। हम क्या है? हम ब्रिटेन की कॉलोनी है। समझ में आया कि नहीं आया? तो हम इंडियंस ने ये बोला यार ma'am what is allied and Axis power, ये दो ग्रुप्स थे जो वर्ल्ड वॉर टू में पार्टिसिपेट किया था। कुछ लोग, कुछ कंट्रीज अलाइड में थी, कुछ कंट्रीज एक्सिस में थी, ठीक है ना। ऐसे ही आपको फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में मिलेगी central power and allied powers. एक बना था ट्रिपल एंटेंट और एक बना था ट्रिपल अलायंस, बहुत अलग चीज है, उसमें मत जाओ अभी, ठीक है ना। भाई इंडिया की तरफ जापान आ रहे थे, जापानीज आ रहे थे। क्यों आ रहे थे? क्योंकि इंडिया ब्रिटेन की कॉलोनी थी और ब्रिटेन इनके ऑपोजिशन में था, सामने था, विरोधी था, ठीक है। अब क्या हुआ भाई, इंडिया को लगा कि यार एक तरफ तो हमारे पास ब्रिटेन पहले से ही बैठे हुए हैं और इनसे हम मुकाबला कर नहीं पा रहे, भगा रहे हैं इनको, ऊपर से जापान भी आ जाएंगे तो भैया हमारे तो दो लोग हो जाएंगे, हम ब्रिटेन से लड़ाई लड़ेंगे कि जापान से लड़ाई लड़ेंगे, तो इससे अच्छा है ब्रिटेन हमें छोड़कर चला जाए। अगर ब्रिटेन हमको छोड़कर चला जाएगा तो फिर जापान क्या करने आएगा, इंडिया से उनकी क्या दुश्मनी है, कोई दुश्मनी है, वो तो ब्रिटेन की वजह से आ रहे थे, ठीक है ना। तो इसीलिए जब जापानीज इन्वेजन होने लगा हमारी कंट्री में, जब जापानीज हमारी तरफ बढ़ गए थे, ठीक है ना, जब जापानीज हमारी तरफ बढ़ गए थे बेटा, तो उस वक्त हमारे इंडिया में क्विट इंडिया मूवमेंट स्टार्ट करी गई थी, जिसको हम बोलते हैं हिंदी में भारत छोड़ो आंदोलन। 1942 में यह कहानी शुरू हुई थी, जिसमें गांधी जी ने नारा लगाया था डू और डाई, करो या मरो की स्थिति है अब तो, या तो आजादी ले लो या मर जाओ, ठीक है ना। आगे बात करो तो क्विट इंडिया मूवमेंट गांधी जी ने चलाई थी, क्यों चलाई थी? ताकि अंग्रेज हमारे देश को छोड़ के चले जाए। स्लोगन इसमें लगा था डू और डाई का, ठीक है ना। उन्होंने बोला था भाई जब ये मूवमेंट स्टार्ट होने वाली थी तो गांधी जी ने अंग्रेजों से बोला था कि हम कल क्विट इंडिया मूवमेंट चलाएंगे, अगर आप छोड़ के नहीं गए तो हम मूवमेंट चलाएंगे। लेकिन मूवमेंट चलाने से पहले ही गांधी जी और कई सारे लीडर्स को पकड़ के जेल में बंद कर दिया था। इफ नॉट एग्रीड, अगर मूवमेंट को आप एग्री नहीं करेंगे तो भाई क्या, अगर आप एग्री नहीं, अगर आप भारत छोड़ के नहीं जाएंगे तो हम मूवमेंट चलाएंगे। तो जिस दिन मूवमेंट चलनी थी, अगले दिन चलनी थी, तो उसी की इवनिंग में, उसके एक दिन पहले गांधी जी को और कुछ लीडर्स को पकड़ के उन्होंने जेल में बंद कर दिया। जब जेल में बंद कर दिया तो लोग और ज्यादा गुस्सा हो गए। जब लोग गुस्सा हो गए तो अंग्रेजों ने इस मूवमेंट को दबाने की कोशिश करी और 1943 में नब्बे हजार लोगों को पकड़ के जेल में डाला था और दस हजार लोगों को अरेस्ट करा, नब्बे हजार लोगों को अरेस्ट किया गया, दस हजार लोगों को जेल में पकड़ के डाल दिया गया था। तो this was the quit India movement. ये आप देख सकते हैं कैसे क्विट इंडिया मूवमेंट चल रही है, ठीक है ना। अब टुवर्ड्स इंडिपेंडेंस एंड पार्टीशन में आते हैं तो फाइनली 1940 के टाइम पर ब्रिटेन में, ब्रिटेन की सरकार में, इंग्लैंड में सरकार बदल गई, ठीक है ना, सरकार बदल गई। तो अब जब सरकार बदल गई तो भाई उनके ऊपर भी प्रेशर आ रहा था कि भाई इनको आप आजाद कर दीजिए, ठीक है ना, वो क्लास नाइन टेन में ऊपर आके पढ़ोगे। तो 1942 में, नाइनटीन फोर्टी, 1940 में क्या होता है, मुस्लिम लीग जो बेटा यहाँ पर डिमांड करती है कि हमको एक इंडिपेंडेंट स्टेट मुस्लिम के लिए बनाकर दे दीजिए, यानी जो ईस्ट बंगाल है, सॉरी जो, आ, हाँ जो ईस्ट बंगाल है और जो पाकिस्तान वाला एरिया ये हमको दे दे दीजिए, यहाँ मुस्लिम मेजोरिटी है हमको दे दीजिए, ठीक है ना। उन्होंने इंडिपेंडेंट स्टेट की डिमांड करी थी, उन्होंने ये नहीं बोला कि हमको अलग से कोई देश बना दो, उन्होंने बोला हमको ये पर्टिकुलर एरिया दे दो अलग से हमें। उन्होंने कोई अलग स्टेट की डिमांड नहीं करी, अलग कंट्री की डिमांड नहीं करी, अलग से एरिया बोला कि भाई एक पर्टिकुलर स्टेट हमको दे दो जहां पर हम अपना मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन करते रहेंगे भाई, ठीक है ना। नो पार्टीशन और पाकिस्तान, बंटवारे की बात नहीं करी कि इंडिया से हमको अलग कर दो, उन्होंने ये नहीं बोला इंडिया से अलग कर दो, उन्होंने बोला इंडिया में ही हमको एक पर्टिकुलर एरिया कहीं दे दो, हम अपना वहां पड़े रहेंगे। Why this resolution was pass, ये रेजोल्यूशन पास हो गया था, सेपरेट स्टेट की बात हो गई थी, पास हो गया रेजोल्यूशन।
क्यों पास हो गया? क्योंकि उस वक्त हिंदू मुस्लिम के दंगे बहुत हो गए थे। 1920 से लेकर 1930 के बीच में हिंदू और मुस्लिम के टेंशन बहुत ज्यादा बढ़ गई थी, ठीक है ना। मुस्लिम लीग, अ, मुस-, 1937 के इलेक्शन में मुस्लिम लीग ज्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई थी। क्यों? क्योंकि 11 में से 7 जगह कांग्रेस आ गई थी। तो मुस्लिम लीग क्या अंडर रिप्रेजेंटेशन चला गया, मतलब जितना रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए वो बिल्कुल नहीं था, क्योंकि अंग्रेजों के आने से पहले मुस-, मुगल्स यानी मुस्लिम ही तो रूल कर रहा था इंडिया को। तो उन्होंने बोला यार आप तो हमारा नामो निशान मिटा रहे हो, तो भैया हमको अलग से एक स्टेट दे दो, ठीक है ना। तो ये रेजोल्यूशन पास हो गया था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में इस चीज की नेगोशिएशन करी गई, बातचीत करी गई, भाई कैसे आपको पावर ट्रांसफर करें, कैसे ना करें, बंटवारा हो नहीं हो, सब कुछ था। ब्रिटिशर्स ने इंडिपेंडेंस के लिए बात करी। जब बात करी तो किस किस को बुलाया? ब्रिटिश, ब्रिटिश था ही उसमें, उसमें कांग्रेस को बुलाया। कांग्रेस के साथ बेटा उसने मुस्लिम लीग को ही बढ़ा दिया। एक्चुअली बता दूँ, हिंदू मुस्लिम्स, हिंदू और मुस्लिम्स के बीच की जो रिफ्ट क्रिएट है वो कांग-, वो बेटा, अ, ब्रिटिशर्स की दी हुई है। ब्रिटिशर्स मुस्लिम्स के पास जाकर ये बोलते थे कि ये हिंदू राज स्टैब्लिश करना चाहते हैं, और हिंदूज के पास आकर ये बोलते थे कि ये दोगले लोग हैं, ये तुमको कभी भी धोखा देंगे, ये बाहर के लोग हैं, आउटसाइडर्स हैं ये, समझ रहे हो, ठीक है ना। तो ये दिक्कत किसने पैदा करी? अंग्रेजों ने पैदा करी है। अंग्रेजों की हमेशा एक पॉलिसी थी डिवाइड एंड रूल की, हमेशा ऑलवेज डिवाइड एंड रूल, लोगों को बांटो और फिर राज करो, ठीक है ना। तो भाई जब ये इंडिपेंडेंस की बैठक हुई ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, तो उसमें अंग्रेज तो थे ही थे, कांग्रेस भी थे। कांग्रेस के साथ मुस्लिम लीग को ही बुला लिया उसने। कांग्रेस इस चीज पर नाराज हो गई कि आपने अलग से मुस्लिम्स को क्यों बुलाया, क्यों अलग से मुस्लिम लीग आ गई भाई, क्यों? क्योंकि कांग्रेस कह रही थी कि यार बहुत सारे ऐसे मुस्लिम्स हैं जो हमको सपोर्ट करते हैं, और मुस्लिम लीग कह रही थी कि भैया हम मुसलमानों की अलग से एक सोल स्पीकर हैं, हम ही मुस्लिम्स के लिए काम करेंगे। कांग्रेस ने बोला ऐसा नहीं है, बहुत सारे मुस्लिम्स ऐसे हैं जो हमको सपोर्ट करते हैं। मुस्लिम लीग ने बोला claim sole spokesperson for Indian Muslims, Bharat में जो जितने भी इंडियन, अ, जो मुस्लिम्स हैं, इंडियन मुस्लिम्स हैं, उनके लिए हम खड़े हैं। कांग्रेस ने बोला नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, कैसी बातें कर रहे हैं आप, क्यों, large number of Muslim supporters, बहुत सारे मुस्लिम्स ऐसे हैं जो हमको भी सपोर्ट कर रहे हैं। ये नेगोशिएशन फेल कर जाती है, इसका कोई भी आउटकम नहीं निकला, बल्कि कांग्रेस नाराज हुई मुस-, ब्रिटिशर्स से कि आपने अलग से मुस्लिम को क्यों बुलाया, ठीक है ना। 1946 के इलेक्शंस होते हैं, इस जनरल इलेक्शंस में कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने पार्टिसिपेट किया था। कांग्रेस फिर अच्छा करती है, लेकिन अब इस, इस वाले इलेक्शंस में मुस्लिम्स को अलग से रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसीज दे दी गई थी। Reserve constituencies for Muslim, Muslim League ने अपने एरिया में अच्छा किया और अब उन्होंने डिमांड फॉर पाकिस्तान रख दी कि अब हमको अलग से पाकिस्तान बनाकर दीजिए, ठीक है ना। आगे बात करें, कैबिनेट मिशन प्लान आया था। कैबिनेट मिशन प्लान क्या है बेटा? ये कैबिनेट मिशन प्लान आया था ब्रिटिश और कांग्रेस के बीच जो दिक्कतें चल रही हैं उसको खत्म करने के लिए कैबिनेट मिशन प्लान लाया गया था। कैबिनेट मिशन प्लान में तीन तरह के मेंबर्स थे आपके। इसको सर स्टैफर्ड, सर, अच्छा वो क्रिप्स हैं, ठीक है। तो ये कैबिनेट मिशन प्लान 1946 में आया था। इसमें तीन मेंबर आए थे। क्यों आए थे? कि किस तरीके से इंडिया जब फ्री हो जाएगा, जब आजाद हो जाएगा, तो कैसे यहाँ का पॉलिटिकल फ्रेमवर्क होगा, और ये देखने के लिए कि भाई पाकिस्तान बनाना चाहिए कि नहीं बनाना चाहिए, ठीक है ना। तो इस कैबिनेट मिशन प्लान ने सजेस्ट ये किया कि इंडिया को यूनाइट रहना चाहिए, इसमें अलग फूट नहीं होनी चाहिए, पाकिस्तान नहीं बननी चाहिए, ठीक है ना। इस रेजोल्यूशन को, इस मिशन को कांग्रेस ने और मुस्लिम लीग दोनों ने रिजेक्ट कर दिया। क्यों? क्योंकि भाई मुस्लिम लीग ने क्यों रिजेक्ट करा? क्योंकि इसमें पार्टीशन की बात नहीं करी गई थी, पाकिस्तान की बात नहीं करी गई थी, ठीक है ना। तो मुस्लिम लीग इससे गुस्सा हो जाती है। 16 अगस्त 1946 के दिन वो कहती है कि डायरेक्ट एक्शन डे होगा। इस दिन कम्युनल राइट्स हुए थे। कम्युनल राइट्स का मतलब दंगे फसाद हुए थे हिंदूज और मुस्लिम्स के बीच में, जिसमें हजारों लोग मर गए थे, बहुत सारे लोग को अपना घर छोड़ना पड़ा था। और 1947 में कम्युनल राइट्स और ज्यादा नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में भी बढ़ गया था, ठीक है ना। तो फाइनली जब चीजें इतनी ज्यादा खराब हो गई थी इंडिया में, इतने कम्युनल राइट्स हो रहे थे, तो फाइनली अब हमारे इंडिया को आजादी मिल जाती है और एक नया स्टेट, एक नई कंट्री पाकिस्तान पैदा हो जाता है। तो जनगण मन अधिनायक जया है भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंग, ठीक है ना। तो फाइनली फाइनली जया है, जया है एंड जया है, हमारा भारत आजाद हो जाता है। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? तो इंडिपेंडेंस मिलती है हमको, आजादी मिलती है with mixed feeling. Mixed feeling क्यों कह रहे हैं? क्योंकि हमें इस चीज की खुशी तो थी कि हम आजाद हो रहे हैं, बट इस तरह हमारे दिल में कहीं एक गम भी था कि हमारे में से ही जो इंडिया में है, इंडिया था पहले, उसमें से एक नया कंट्री पैदा हो रहा है, एंड that was Pakistan, ठीक है ना। तो मैंने इस इंडिपेंडेंस में क्या हुआ भाई, जब दंगे फसाद हुए तो कई सारे लोग पाकिस्तान के थे, हिंदूज थे, वो छोड़कर पाकिस्तान अपनी धन संपत्ति सब छोड़कर इंडिया आके सेटल हो गए। बहुत सारे इंडियंस जो मुस्लिम्स थे वो अपना इंडिया छोड़कर बहुत सारे पाकिस्तान चले गए थे, ठीक है ना। तो many flee from homeland, refugees अपने एलियन लैंड में बन गए थे, रेफ्यूजीज बन गए थे एलियन लैंड में। बहुत सारे लोग पाकिस्तान से आए थे तो वह रेफ्यूजीज बन गए थे। पार्टीशन ने क्या किया, partition changed India and a new country Pakistan was born. तो 15 अगस्त 1947 के दिन फाइनली हमारा देश आजाद हो गया था और इसमें एक नया देश बनकर तैयार हो गया था, एंड that was Pakistan, ठीक है बेटा। इसके अलावा इसमें आपके कुछ ग्रुप उनके बारे में दिया गया है, जैसे कि मैं आपको बताऊं रेडिकल ग्रुप के बारे में दिया गया है, लाल बाल पाल के बारे में दिया गया है, लाला लाजपत राय कौन थे, बाल गंगाधर तिलक कौन था, बिपिन चंद्र पाल कौन थे, सभी जो है बेटा एक्टिव मेंबर थे रेडिकल ग्रुप की, आपको पता है। आगे बात करें सरोजिनी नायडू, तो बेटा she was the first Indian women जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट बनी थी। इसमें ये वाला पॉइंट आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। दांडी मार्च में इन्होंने दांडी मार्च में इन्होंने गांधी जी के साथ पार्टिसिपेट किया था, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ो, कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बताऊंगी। सुभाष चंद्र बोस की बात करें तो भाई इन्होंने सिंगापुर में 1941 में ये चुपचाप से कलकत्ता अपने घर से निकल गए थे, सिंगापुर गए थे, सिंगापुर से फिर जर्मनी गए थे, वहां पर उन्होंने जापान गए, फिर वहां पर उन्होंने सॉरी जर्मनी गए और फिर वहां पर उन्होंने आईएनसी सॉरी आईएनए बनाई थी। 1944 में आईएनए ने इंडिया में एंटर किया था, इम्फाल और कोहिमा, लेकिन चूंकि जापान के ऊपर यूएसए ने दो लड्डू गिरा दिए थे हिरोशिमा एंड नागासाकी का, इसलिए उनको वापस जाना पड़ा था, ठीक है ना। वल्लभ भाई पटेल की बात करें तो भाई he was the foremost organiser, ठीक है ना, आयरन मैन कहते हैं इनको इंडिया का, और इन्होंने जिम्मेदारी उठाई थी कि जब इंडिया आजाद हो गया था तो जो हमारे यहाँ प्रिंसली स्टेट्स थी उनको मर्ज करने की जिम्मेदारी उन्होंने उठाई थी। मौलाना अब्दुल कलाम आजाद की बात करें तो he was from Mecca, Bengali father थे, मम्मी इनकी अरबिक थी, इस्लामिक स्कॉलर थे। इन्होंने एक्सपोनेंट लिखा है एक वहदत ए दीन, ठीक है ना, जन जिन्ना की टू नेशन थ्योरी को ये अपोज कर रहे थे और हिंदू मुस्लिम यूनिटी चाहते थे। खान अब्दुल गफ्फार, इनको फ्रंटियर गांधी भी कहते हैं क्योंकि ये सम और लेस गांधी जी के ही आ, गांधी जी के ही कदमों पे चलते हैं। इन्हीं को बादशाह खान कहा जाता है। इन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जिसको हम कहते हैं खुदाई खिदमतगार, ठीक है ना, खुदाई खिदमतगार, servants of the God. Okay, आगे बात करें, चलो क्वेश्चंस आते हैं, फटाफट से अब क्वेश्चंस करेंगे। पहला क्वेश्चन आ रहा है, Marathi newspaper Kesari was edited by. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन आया यार। मराठी न्यूज़पेपर किसने किए लिखा है बताओ? मराठी न्यूज़पेपर, मराठी न्यूज़पेपर बताइए, मराठी न्यूज़पेपर के मराठी न्यूज़पेपर केसरी किसने एडिट किया है? It was done by Lala Lajpat Rai, Bal Gangadhar Tilak, Chittaranjan Das या Sarojini Naidu. It was done by बेटा Bal Gangadhar Tilak. Option number B आपका एकदम करेक्ट है, मार कर लो बी। अरे ओ भाई नहीं, लाला लाजपत राय को बेटा बोलते हैं शेरे पंजाब, शेरे पंजाब, क्योंकि ही वाज फ्रॉम, क्योंकि ही वाज फ्रॉम पंजाब तो इन्हें शेरे पंजाब बोलते हैं। बाल गंगाधर तिलक बेटा इनको केसरी कहा जाता है, इन्होंने एक पेपर लिखा है केसरी, गलत कर दिया। Swatik first, Zeeshan second, Divyansh third, Shashank fourth, Jitendra fifth, Mysterious six, it's your Imran seventh, Ayush eight, Srinivas ninth and Aditya on the tenth position. Next आ जाओ, Dandi march was led by, किसने चलाई थी दांडी मार्च बेटा 1930 में? Come on tell me, Dandi march किसने चलाई है? महात्मा गांधी, सरोजनी नायडू, इंदिरा गांधी या एस सी बोस? गांधी किसने चलाई है बेटा दांडी मार्च? दांडी मार्च दांडी मार्च। एक तरफ से करेक्ट आंसर आना चाहिए, अब इसमें कोई और गलती नहीं होनी चाहिए। Please don't mark Indira Gandhi, I beg you. Option number A आपका करेक्ट है, it was done by Mahatma Gandhi ji. Option number A mark कर लो। मोए मोए, देखो सरोजिनी नायडू, मालिक तुम लोग यार गजब हो यार। Pratibha first, Bablu second, Aditya third, Swatik fourth, Harshit fifth, Zeeshan six, Aditya seven, Ujjain eight, recorded ninth and Shashank on the tenth position. Next, Sarojini Naidu became the Congress president in, वाह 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 वाह, किसी ने देखा ही नहीं होगा। सरोजिनी नायडू बेटा कौन से सेशन में, कौन से ईयर में कांग्रेस की प्रेसिडेंट बनी थी बताओ? सरोजिनी नायडू कौन से ईयर में कांग्रेस की प्रेसिडेंट बनी थी? And she was the first women, पहली वुमेन थी, औरत थी, लेडी थी, जिन्होंने जो पहली बार कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनी थी। तुम लोग ए कैसे बोल रहे हो, तुम लोग करेक्ट कैसे बोल रहे हो भाई, करेक्ट कैसे बोल रहे हो? How are you talking correct? Yes, the correct option is option number A. It is 1925. Good am good. शाबाश यार, ताली। T I G E R, T I G E R, ठीक है ना। तो Simpal first, Bablu second, Ayush third, Shashank fourth, Zeeshan fifth, Hemant sixth, Manu seventh, Gulab eight, artistic ninth, Sanya and Keshav on the tenth position. Next, Quit India movement took place in, Bharat छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? 1942, 1949, 1940 या 1939? बताओ क्विट इंडिया मूवमेंट कब हुआ था? ताली ताली कर लो यार, ताली कर लो अपने लिए, शाबाश यार, very good. Quit India movement, quit India movement कब हुई थी? देखो क्विट इंडिया मूवमेंट बेटा हुई थी 1942 में, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। जिसको कंफ्यूजन है वो यहाँ पर देख सकता है बेटा, मैंने आपको बताया हुआ है बहुत ही साफ शब्दों में, लफ्जों में मैंने बता रखा है, बड़ा बड़ा लिखा भी था 1942, ठीक है ना। चलो सो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? It will be option number A. Mark कर लिया, गजब है यार, दबा के पढ़ाई कर रहे हो तुम लोग तो मजा आ गया। टी आई जी ई आर। तो Divyansh first, Pratibha second, Avinash third, Dhanashree on the fourth, Shagufa fifth, Shashank sixth, Aditya seventh, Sachin eight, Sahiba ninth and Sanjana on the tenth position. Next question पर आ जाओ। तो government of India act was passed in, government of India act pass कब हुआ था बताओ? 1935, 1932, 1938 या 1934? बताइए।
करण बेटा मुझे खुद नहीं पता है, मैं तुम्हें कैसे बता दूं यार। ए बोल रहे हो, ए ए ए बोल रहे हो, A, yes it is option number A, 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था। मार्क कर लो option number A, government of India act, जिसमें ऑटोनॉमी दी गई थी प्रोविंशियल लेजिस्लेचर को, जिस और फिर 1937 में आकर इलेक्शंस हुए थे जिसमें कांग्रेस ने बहुत अच्छा किया था, ठीक है ना। Good. So Avinash first, Zeeshan second, NC, NCN sports third, Ayush fourth, Shweta fifth, Shashank sixth, Priya seventh, Gulab eight, Deepika ninth, Shizuka on the tenth position. Next question पर आ जाओ यार। प्रोविंशियल ऑटोनॉमी, अरे भाई साहब मैंने तो आंसर ही बता दिया, कोई बात नहीं। Provincial autonomy was precise prescribed under dash of 1935। Provincial autonomy कहां पर लिखी गई है, दी गई है, बताओ। प्रोविंशियल ऑटोनॉमी कहां पर बोला गया था कि दी जाएगी? Rowlatt Act, Vernacular Press Act, Government of India Act या आर्म्स एक्ट, बताइए। Provincial autonomy was given in the Government of India Act GOI 1935। Option number C आपका करेक्ट है, मार्क कर लो ऑप्शन नंबर सी। अरे नहीं भाई, रॉलेट एक्ट में कहां तुम आ गए? 1935 में रॉलेट एक्ट आया था क्या मेरे अब्बा? D O N K E Y हो कि टी I ji E R हो? रॉलेट एक्ट कैसे आ गया? रॉलेट एक्ट तो बेटा 1919 में आ चुका है, 1919 में आ चुका है और 1922 में बेटा एनसीएम खत्म भी हो गई। आप उसके आगे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में आ गए। ये गांधी जी का जो सॉल्ट सत्याग्रह था, ये सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट थी कि अब हम आपको ओबे भी नहीं करेंगे, डिसोबे करेंगे। कैसी बातें कर रही तुमने यार। तो Swatik first, Pratibha second, Chetan third, Shizuka fourth, Bablu fifth, Maya sixth, Divyansh seventh, Mohit eight, Shivansh a ninth and Gulab Sharma on the tenth position. Next, when did Muslim League pass the resolution of Pakistan? बताओ भाई। मुस्लिम लीग ने, मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान का रेजोल्यूशन कब पास किया था? हमें क्या करना, मैं हम तो आज के जमाने की बात करेंगे, हम पुरानी बातें नहीं करते। हाय मम्मी ने जगाया कि पुरानी बातें छोड़ दो, तो इसलिए मैं छोड़ रखा है सब। यस, सारे के सारे मिक्स आंसर दे रहे हो, सारे के सारे। कोई बोल रहा है डी और कोई बोल रहा है सी। मालिकों मेरी एक बात बताओ बच्चों, 1947 में अगर रेजोल्यूशन पाकिस्तान का पास हुआ है तो भैया फिर ये पाकिस्तान बना कब? बावन में। ये पास हुआ था 1940 में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। कुछ भी लिखते हो, ये देखो, ये देखो 19%। तुम्हारी आजादी बेटा 47 में हुई है ना? हाँ, अजीब हाल है। Aarav first, Bablu second, Simran third, Divyanshu fourth, it's your Imran fifth, Anushka sixth, Gulab seventh, Divyansh eight, Manyu ninth and Deepika tenth position. Okay, अब आते हैं आपके कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चंस, फटाफट से मुझे बताना तुमने लिया स्क्रीनशॉट की नहीं। दो क्वेश्चंस हैं इस पेज पर। Why did Gandhi ji choose to break the salt law? Gandhi ji ने सॉल्ट लॉ क्यों सोचा तोड़ने के लिए? क्योंकि सॉल्ट एक ऐसी चीज है जो सबको ही खाता है, एक असेंशियल आइटम है। तो गांधी जी ने सोचा क्यों ना इसको हम ऐसा इसमें चीज करें, सॉल्ट लॉ को ब्रेक करें जिससे कि सब लोग एक साथ यूनाइट हो जाएंगे, अमीर गरीब यूनाइट हो जाएगा, हिंदू मुस्लिम यूनाइट हो जाएगा, सब लोग यूनाइट हो जाएंगे। तो according to salt law, the state monopoly on the manufacture of salt, sale of salt, Mahatma Gandhi thought it was sinful to tax since it was such an essential item for a food. Next question कह रहा है, name the newspaper edited by Bal Gangadhar Tilak. Bal Gangadhar Tilak ने कौन सा पेपर एडिट किया है? तो केसरी किया हुआ है, मराठी न्यूज़पेपर है, edited by Bal Gangadhar Tilak. Next आ जाओ, why did Rabindranath Tagore renounce his knighthood? Rabindranath Tagore ने अपना ये अवार्ड नाइटहुड वापस क्यों दे दिया था? क्योंकि जलियांवाला बाग मैसेकर 1919 में हो गया था। On what terms were the Congress leaders ready to support the British war after if, uh, effort, British war effort at the time of Second World War? Did British accept this demand? किन किन शर्तों पर कांग्रेस लीडर्स ने बोला कि ठीक है ब्रिटिशर्स को हम सपोर्ट करेंगे, और क्या शर्त रखी थी कांग्रेस ने सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर? कांग्रेस लीडर्स ने बोला कि ठीक है हम आपको सपोर्ट करेंगे सेकंड वर्ल्ड वॉर में, लेकिन बदले में हमको आजादी चाहिए है, लेकिन ब्रिटिशर्स ने इसको देने से मना कर दिया था। आगे बढ़ो, Why were the people dissatisfied with the British rule in 1870s and 1880s? 1880, 70 से लेकर 1880s के बीच में लोग अंग्रेजों से नाखुश क्यों थे? क्योंकि भाई अंग्रेज जो हैं वो उनके रिसोर्सेज, उनकी जिंदगियों पर, लोगों की जिंदगियों पर कंट्रोल कर रहे थे, जो सही नहीं था। आर्म्स एक्ट आ गया था 1978 में, जिसमें इंडियंस कोई भी आर्म नहीं, यानी कि कोई भी हथियार नहीं रख सकता है। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट इंट्रोड्यूस कर दिया गया था कि भाई अगर कोई भी गवर्नमेंट के अगेंस्ट कोई अगर छापता है तो उसके प्रॉपर्टी को कन्फेस कर लिया, कॉन्फेस्टिकेट कर लिया जाएगा, जब्त कर लिया जाएगा, उसकी प्रिंटिंग प्रेस को बंद कर दिया जाएगा। ले लिया। Next, who were the moderates? How did they propose to struggle against the British rule? Moderates कौन थे बेटा? मॉडरेट्स वो लोग थे जिन्होंने ब्रिटिशर्स के आगे भैया बाबू किया, जिन्होंने ब्रिटिशर्स के आगे बहुत ही मॉडरेट तरीके से धीरे धीरे ग्रेजुअल और लीगल प्रोसेस के थ्रू डिमांड रखी कि हमको आजादी चाहिए। उनका मानना ये था कि भाई हम अंग्रेजों से आजादी ले सकते हैं फ्रेंड बनकर। तो भैया फ्रेंड बनकर कुछ नहीं होता आज के जमाने में। द मॉडरेट में कौन कौन आता है आपका? सुरेंद्रनाथ बनर्जी, फिरोज शाह मेहता, गोपाल कृष्ण गोखले। और इन्होंने जो मेथड्स अपनाए थे वो कैसे थे? उन्होंने डिमांड करी पिटिशंस के थ्रू, मीटिंग्स के थ्रू, स्पीचेस एंड रेजोल्यूशंस के थ्रू। उनका पूरा किस चीज में था? उनका पूरा उनका पूरा फोकस था कि भाई हमें किस तरह की वॉयलेंस ना करना पड़े, जितना हो सके हम रेजिस्ट कर सके। They would do nothing which would offend the British rulers. हम कुछ ऐसा नहीं करें जिससे कि अंग्रेज हमसे नाराज हो जाएंगे तो फिर हमको और आजादी नहीं देंगे, ठीक है ना।
Next, how was the politics of radicals with the Congress different from that of moderate? भाई रेडिकल्स किस तरह के लोग थे, इनकी कैसे पॉलिटिक्स और सोच डिफरेंट थी मॉडरेट से? तो भाई रेडिकल्स जो है वो बहुत डिफरेंट सोच के थे मॉडरेट से। रेडिकल्स बेटा मॉडरेट की पॉलिसी, पिटिशंस एंड रेजोल्यूशंस की पॉलिसी को बहुत अपोज करते थे। उन्होंने बोला कि भाई दूसरे के ऊपर भरोसा मत रखो, अपने कंधों पर भरोसा करो। मॉडरेट्स चाह रहे थे self government Swaraj within the British empire. Moderates ये चाह रहे थे कि भाई हमारी सरकार हो, भले अंग्रेज सुप्रीम हो, लेकिन रेडिकल्स चाह रहे थे कि नहीं इनको भगाओ यहाँ से, हटो यहाँ से। रेडिकल्स ने डिमांड रखी Swaraj from the British rule कि अंग्रेजों से हमको आजादी चाहिए है, अंग्रेजों में रहकर आजादी नहीं चाहिए है। The extremist advocated radical method, strike and boycott of the fulfilment for the demands. इसके लिए इन्होंने स्ट्राइक करी, डेमोन्स्ट्रेशन किया, एग्रेसिव चीजें शो करी। So with this now I come to the end of this lecture. ये लेक्चर, ये सेशन आपका यहाँ पर पूरा हो जाता है। I hope आपने यहाँ पर कर लिया। कोई अगर तुम्हारा डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। लीडर बोर्ड देखना है, आ जाओ भाई लीडर बोर्ड देख लो। अरे नहीं, तो Divyanshu on the first, Zeeshan second, Gulab third, recorded fourth, Bilal fifth, Hej sixth, mathematician seventh, Bhumi eighth, Surendra ninth, Pratibha tenth. We have Shashank Pramod, Aditya Krishna, Arpit Sahiba, Dipankar, Swatik Sachin, art and craft full game zoner, full on gamer, Aditya it's Imran, Sarfaraz Alam, Saurabh Aditi, Tanushree, Creamy Moon, Shukla, Avinash, Jitendra, Mohit, Priya, Rao Akmal, study dot com, Dhanashree, Abhinav, Ananyas, Dilshi, Dilsha, Ayushi, Gungun, Shreya, Shyam, Shyam Narayan Pal, Sunni, Sunny, Manoj, Chetan, Shizuka, Maya, Tanya and Secret Soul. So these are the first 50, today's 50 top performers. ठीक है ना? So many many congratulations to all these people. कल मिलेंगे बेटा, अपन इंडस्ट्रीज चैप्टर के साथ पढ़ेंगे और मेरे ख्याल से आपके दो ही चैप्टर्स अब बचे हैं ज्योग्राफी के, एक इंडस्ट्रीज है और मेरे ख्याल से नहीं तीन बचे हैं ज्योग्राफी के, है ना। एक आपका इंडस्ट्रीज है, एक आपका ह्यूमन रिसोर्स है और एक रिसोर्सेज, यही है ना। तो अपन इसको कंप्लीट करेंगे, इंडस्ट्रीज पढ़ेंगे, then we'll deal with human resource and resource, ठीक है ना। चलिए, हैट्स ऑफ टू यू यार कि आप लगातार बने हो मेरे साथ। This is a very good thing, आपने पूरा चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट करा है। गाना सुना दो। ये जीवन है, इस जीवन में यही है, यही है, यही है रंग रूप, ठीक है ना। चलिए, so that's today from my side. हंसते रहो, मेहनत करते रहो। Thank you very much and have a good day ahead. Bye bye, good.